अगर मैं आपसे एक रैंडम क्वेश्चन करूँ कि भारत का जो तमिलनाडु है और जो उधर नॉर्वे कंट्री है, दोनों के बीच में क्या सिमिलैरिटी है तो शायद आप जो है ब्लैंक हो जाओगे, आप कोई जो है आंसर नहीं दे पाओगे। लेकिन आज का ये लेक्चर करने के बाद मेरा ये प्रॉमिस है कि आप एक सिमिलैरिटी तो बता पाओगे। जो स्क्रीन पे आप तस्वीर देख रहे हैं, ये मेगालिथिक स्ट्रक्चर की है। मेगालिथिक स्ट्रक्चर में जो सेंट्रल जो एरिया देख रहे हो आप, ये एक पिट की है जिसमें जो है डेड बॉडी को दफनाया जाता था और उसके अराउंड जो है बड़े बड़े स्टोन बाउल्डर्स रखे जाते थे। तो ये जो मेगालिथिक स्ट्रक्चर है, ये चैल्कोलिथिक पीरियड और नियोलिथिक पीरियड की खासियत है पूरे वर्ल्ड में और इंडिया में भी ऐसी बहुत साइट्स पाई जाती हैं। देखिए, सेंट्रल पिट्स में बस लाशें नहीं होती थी, उसके साथ जो कई स्केल्टन होते थे एनिमल के, पार्टिकुलरली हॉर्सेस के होते थे और कई ऑर्नामेंट्स वगैरह भी होते थे और रेड एंड ब्लैक जो वेयर जो पॉटरी है वो भी पाया जाता था। तो यही जो बात है, इसी बात को कॉन्टेक्स्ट में लेते हुए हम अपने history के सेकंड लेक्चर की शुरुआत करेंगे। उसके पहले मैं ब्रीफिंग करा दूँ कि पिछले लेक्चर में देखिए हमने जो है इंपॉर्टेंट इवेंट्स कर लिए थे Ancient history की इंडिया में और उनके डेट के साथ भी कर लिया था उनको। फिर हमने हिस्टोरिकल टेक्स्ट देख लिए थे, फिर हमने जो है पुराण वगैरह हैं उनको देख लिया था। आज जो हमारा लेक्चर है उसमें हम लोग डायनेस्टीज पढ़ेंगे Ancient इंडिया की, उनके कैपिटल पढ़ेंगे और उनके फाउंडर्स के बारे में पढ़ेंगे। और साथ ही साथ मैं जो है आपको क्या करूँगा, मैप पे जो है वो दिखाऊँगा। अगर आपको ये मैप देखना है तो आप हमारा जो है study for civil services Telegram group join कर लीजिए। और उसके बाद जो मैं आपको इंडिया की होली रिवर्स कौन कौन सी हैं उनके बारे में बताऊँगा, फिर होली सिटीज भी देख लेंगे और फिर जो शंकराचार्य ने जो मोनास्ट्री स्टैब्लिश कर ली थी वो देख के फिर हम मेजर स्टोन एज और फिर जो है major chalcolithic cultures, stone age का और मेजर जो चैल्कोलिथिक कल्चर था ये देख लेंगे। ये सारे टॉपिक जो है हम इस लेक्चर में कवर कर लेंगे और उसके बाद जो हम नेक्स्ट लेक्चर में इंडस वैली सिविलाइजेशन की तरफ अपना जो है रुख करेंगे। तो जो पहला हमारा टॉपिक है वो डायनेस्टीज ऑफ Ancient इंडिया है, उनके कैपिटल क्या थे और उनके फाउंडर कौन थे। तो एक एक करके हम चलिए देखना शुरू करते हैं। सबसे पहले बात चलेगी चोल डायनेस्टी की। चोल डायनेस्टी में जो थी शुरुआत जो की थी, वो जो फाउंडर थे वो विजयालया थे और जो है उन्होंने रूल किया था 1850 से 1871 तक। जो उनका कैपिटल था वो थंजावुर था तमिलनाडु में और ये कावेरी के जो है बैंक पे है। आज जो है इसको तंजौर भी बोलते हैं, तो तंजौर और थंजावुर आप कुछ भी बोल लो। जब पल्लव डायनेस्टी की बात करेंगे तो उसकी जो शुरुआत की थी वो सिंह विष्णु से की थी, सिंह विष्णु ने की थी और उनका जो कैपिटल था वो कांची या कांचीपुरम था और ये कांचीपुरम भी जो है आज तमिलनाडु में है। फिर हम चलेंगे चालुक्य डायनेस्टी वेंगी वाले, जिनको कि हम लोग ईस्टर्न चालुक्य भी बोलते हैं, उसकी शुरुआत की थी विष्णुवर्धन ने और उनका कैपिटल जो था, नाम से ही पता चल रहा है चालुक्य जो वेंगी, वेंगी था, ये जो है आंध्र प्रदेश में है। चालुक्य डायनेस्टी जो कल्याणी वाली थी उसको वेस्टर्न चालुक्य का ब्रांच बोलते हैं, उसकी शुरुआत की थी तिलाप टू ने और इनका जो कैपिटल था वो मान्य खेत था या मान्य खेत था या मान्य खेड़ा था, अब उसको जो है मलखेड़ बोलते हैं और आज जो है मान्य खेता वो जो है कर्नाटक में है। फिर हम चलेंगे तोमर डायनेस्टी की तरफ, ये चलिए नॉर्थ में चले आते हैं। तोमर डायनेस्टी की शुरुआत की थी अनंगपाल ने और उनका कैपिटल जो है दिल्ली का था, उसी के बाद में जो है नाम जो है दिल्ली पड़ गया, ऐसा भी बोलते हैं। चौहान डायनेस्टी भी नॉर्थ इंडियन डायनेस्टी, उसकी शुरुआत की थी वासुदेव ने और उनका कैपिटल तो जहां राजस्थान का अजमेर हो गया। गढ़वाल डायनेस्टी की शुरुआत की थी चंद्रदेव ने, उनका कैपिटल कन्नौज था और कन्नौज आपको पता है कहां है, कन्नौज पूरा का पूरा डिस्ट्रिक्ट जो है वो यूपी में ही है। फिर चलेंगे सिसोदिया डायनेस्टी की। सिसोदिया डायनेस्टी को हम लोग जो है गुहिल डायनेस्टी भी बोलेंगे। इनकी शुरुआत very famous very famous Rajasthan के बप्पा रावल ने की थी। उनको जो है कालभोज भी बोलते हैं और उनका जो कैपिटल था चित्तौड़गढ़ या मेवाड़, आप कुछ भी बोल दें चलेगा। Haryanka dynasty Haryanka dynasty very famous Magadh region में उसकी शुरुआत की थी बिंबिसार ने और उनका जो कैपिटल था राजगृह भी था और बाद में जो है पाटलिपुत्र भी हुआ था, जिसको बाद में पटना नाम दिया गया। शिशुनाग डायनेस्टी की शुरुआत की थी शिशुनाग ने खुद से ही और उनका कैपिटल पाटलिपुत्र भी था और दूसरा वैशाली भी था, दोनों बिहार में ही पढ़ेंगे। नंद डायनेस्टी मैंने आपको पहले पढ़ा दिया था, महापद्मानंद ने शुरुआत की थी, उनका कैपिटल पाटलिपुत्र था। मौर्य डायनेस्टी जो आई, जो अशोक वगैरह की बात होगी, तो उसकी शुरुआत की थी चंद्रगुप्त मौर्य ने कौटिल्य की मदद से, उनका कैपिटल जो है पाटलिपुत्र। शुंगा डायनेस्टी, शुंगा डायनेस्टी जिन्होंने जो है पिछले वाले मौर्य डायनेस्टी वालों पर अटैक करके जो है कब्जा कर लिया था, तो उसकी शुरुआत की थी पुष्यमित्र शुंग ने और इनका जो कैपिटल था मध्य प्रदेश का विदिशा था। कनवा डायनेस्टी की शुरुआत की थी वासुदेव कनवा ने, उनका कैपिटल था पाटलिपुत्र। सातवाहन डायनेस्टी जो डेक्कन की डायनेस्टी थी उसकी शुरुआत की थी सिमुक ने और उनका कैपिटल जो था वो पैठन था। ये जो पैठन है इसको प्रतिष्ठान भी बोलते थे और ये आज जो है महाराष्ट्र के औरंगाबाद नाम के जिले में है। नेक्स्ट जो है वो चेदी डायनेस्टी है। चेदी डायनेस्टी की शुरुआत की थी महामेघवाहन ने और उनका जो कैपिटल था वो सोतवती या सुक्तिमती बोलते हैं। इसके बारे में थोड़ा सा डिबेट है कि ये लोकेशन जो है पूरे तरीके से आइडेंटिफाई नहीं की गई है। तो कुछ हिस्टोरियन का कहना है कि यूपी के बांडा जिले में पड़ेगी और कुछ हिस्टोरियन का कहना है कि मध्य प्रदेश के रीवा जिले में पड़ेगी। फिर जो है इंडो ग्रीक की बात होगी, जिनको हम लोग हिंदी में हिंद यमन बोलेंगे, उसकी जो है शुरुआत की थी डेमेट्रियस ने और उनका जो कैपिटल था सियालकोट में था। सियालकोट को पहले शाकाल बोलते थे, अब ये आपके पाकिस्तान में पड़ेगा। कुषाण डायनेस्टी की बात करें तो उसकी शुरुआत की थी कुजला कैडफाइसेस ने, आप सबको पता होगा। कैपिटल उनका पुरुषपुर में था, आज उसको पेशावर बोलते हैं, यह भी पाकिस्तान में पड़ेगा। Then we will go to Kadamba dynasty, ये साउथ इंडियन डायनेस्टी थी, इसकी शुरुआत की थी मयूर शर्मन ने और इनका जो कैपिटल था वो बनावसी था। आज जो ये बनावसी है वो उत्तर कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका में पड़ता है। देन वेरी इजी, मैंने आपको पहले ही बता दिया था चंदेल डायनेस्टी जिन्होंने आपके खजुराहो के टेम्पल्स बनाए थे। चंदेल डायनेस्टी की शुरुआत की थी नन्नुक ने और उनका जो कैपिटल वही खजुराहो ही था, या कह सकते हैं कि महोबा भी वही है तो महोबा भी था। फिर चलेंगे सोलंकी डायनेस्टी, ये राजपूतों की डायनेस्टी नॉर्थ इंडिया में थी। इसकी शुरुआत की थी मूलराज प्रथम ने और इनका जो कैपिटल था वो अनहिलवर था। चूंकि उस समय पे राजस्थान और जो है गुजरात मिले जुले थे तो अनहिलवर जो है अभी गुजरात में पड़ता है। परमार डायनेस्टी भी राजपूतों की डायनेस्टी थी, इसकी शुरुआत की थी कृष्णराज ने या फिर उपेंद्र ने और इनका जो कैपिटल था वो धार था। आज ये जो धारा सुन रहे हो आज वो धार हो गया है और अब ये मध्य प्रदेश का जिला है। Then we will go to Kalachuri Chedi dynasty. Kalachuri Chedi dynasty, इसकी शुरुआत की थी कोक्कलवन ने और ये जो है अभी त्रिपुरी में पड़ता है, त्रिपुरी जो है मध्य प्रदेश की जगह है।
गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी की बात करें तो उसकी शुरुआत की थी नागभट्ट वन ने और इनका जो कैपिटल था आपका कन्नौज जो था यूपी वाला। राष्ट्रकूट डायनेस्टी की बात करें तो साउथ इंडियन सेंट्रल जो है इंडियन डायनेस्टी थी, इसकी शुरुआत की थी दंती वर्मन ने और उनका जो कैपिटल था मान्यखेता या मान्यखेत ही था, मन, मलखेड़ जिसको बोल रहे हैं अब। तो ये तो मैंने आपको पहले ही पढ़ा दिया था लोकेशन, है ना। नेक्स्ट जो है वो सेन डायनेस्टी है। देखिए सेन डायनेस्टी नाम से ही पता चलता है और पाल डायनेस्टी जो नाम से ही पता चलता है कि ये बंगाल के एरिया, बिहार के एरिया वाले हैं। तो सेन डायनेस्टी की शुरुआत की थी समंत सेन ने और उनका कैपिटल जो था ये राढ़, आप सुन रहे हो जो ये राढ़ रीजन था, अभी ये जो है झारखंड और बंगाल के बीच बीच का रीजन है, माइनिंग का एरिया है। तो ये अभी जो है आपको मतलब समझ में आना चाहिए कि झारखंड वाले एरिया में है Rarh region. Then we will go to Pal dynasty. मैंने पहले ही बोला बंगाली नाम है, गोपाल ने शुरुआत की थी, इनका कैपिटल मुंगेर था, मुंगेर आज जो है बिहार में है। पुष्यभूति डायनेस्टी की बात करें तो उसकी शुरुआत की थी प्रभाकर वर्धन ने, उनका कैपिटल जो था वो थानेश्वर था। आज जो ये थानेश्वर कुरुक्षेत्र जिले हरियाणा में पड़ता है। Then we will go to Gaur dynasty. Gaur dynasty की शुरुआत की थी कृष्णगुप्त ने और उनका कैपिटल जो था वो पाटलिपुत्र था, पटना। मैत्रक डायनेस्टी की शुरुआत की थी भट्टारक ने और उनका कैपिटल था वल्लाभी। वल्लाभी जो है गुजरात में पड़ता है। हून डायनेस्टी की बात करें तो ये बाहर से आए थे, तो इनका जो था शुरू करने वाला वो तोरमन था और उनका कैपिटल सियालकोट था और आज जो सियालकोट है पाकिस्तान में पड़ेगा। मौखरी डायनेस्टी की बात करें तो ईशान वर्मा ने शुरू की थी और उनका कैपिटल आपका यूपी का जो है कन्नौज था। गुप्त डायनेस्टी की बात करते हैं, चूंकि मगध डायनेस्टी है तो इसकी शुरुआत की थी श्रीगुप्त ने और कैपिटल जो है पाटलिपुत्र पटना हो गया। देन गंगा डायनेस्टी जो थी वो साउथ इंडियन डायनेस्टी थी, उसकी शुरुआत की थी कोंगुनी वर्मन ने और उनका कैपिटल जो था तलकड़ या तलकड़ू भी बोल सकते हैं आप। ये जो तलकड़ू है कावेरी रिवर के बैंक पे कर्नाटक में पड़ता है। अब ये जो मैंने मैप आपके लिए बनाया है तो आपको ये मैप अगर चाहिए और, और भी ऐसे मैप चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम जो है चैनल पे आ जाइए। बाकी देखिए थानेश्वर यहाँ देखिए हरियाणा में, कन्नौज आपके यूपी में, विदिशा जो है यहाँ पे मध्य प्रदेश में, धार जिला यहाँ पे धारा जो है वो मध्य प्रदेश में हो गया, त्रिपुरी भी मध्य प्रदेश में हो गया, रार रीजन जो मैंने आपको बताया था वो देखिए झारखंड और बंगाल के बीच में पड़ रहा है। फिर जो है अनहिलवाड़ और वल्लाभी जो है गुजरात में है। औरंगाबाद में जो यहाँ मैंने आपको पढ़ाया था पैठन, पैठन या प्रतिष्ठान वो औरंगाबाद जिले में पड़ता है महाराष्ट्र में। अब जो कर्नाटक में देखिए चार लोकेशन है, एक तो बनवासी हो गया आपका उत्तर कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट में, वातापी या बदामी हो गया, मान्यखेता भी वही हुआ कर्नाटक में, और तलकड़ू देख रहे हैं कावेरी रिवर मैंने बनाई है उसके बैंक पे है। फिर कावेरी रिवर के बैंक पे अगर आप आगे चले जाएं तो आपको कांचीपुरम यहाँ पे मिल जाएगा, वो तो कावेरी के बैंक पे खैर नहीं है लेकिन मतलब तमिलनाडु में है। और थंजावुर जो है कावेरी के बैंक पे है, वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। वेंगी जो मैंने बताया था आपको चालुक्याज, ईस्टर्न चालुक्याज उनका कैपिटल था, ये देखिए आंध्र प्रदेश में पड़ता है। तो मैप से आपने जो है लोकेशन देख ली। अब चलिए आगे चलते हैं।
चलिए एकदम सबसे पहले बेसिक से शुरू करते हैं कि जो history है, history जो वर्ड आया कहां से। देखिए एक जो आपके एंशिएंट ग्रीक वर्ड हिस्टोरिया होता है, हिस्टोरिया से जो है history वर्ड निकला है। और हिस्टोरिया का मीनिंग क्या होता है? इंक्वायरी। तो नॉलेज फ्रॉम इंक्वायरी, तो हम इंक्वायरी करेंगे अपने पास्ट की और उससे जो नॉलेज निकालेंगे, इसीलिए जो है history वर्ड की ओरिजिन जो है हिस्टोरिया नाम के ग्रीक वर्ड से हुई, लेकिन एंशिएंट ग्रीक के वर्ड से। तो history एक means of knowing the past है, आपके जो पास्ट के बारे में जो जानकारी इकट्ठी करना history को पढ़ के, और उससे जो है आप पास्ट की सोसाइटी को पढ़ोगे, किसी नेशन को पढ़ोगे, और ये पढ़ोगे कि जो है किसी पार्टिकुलर सोसाइटी या नेशन जो है उसका डेवलपमेंट क्यों और कैसे हुआ है, ताकि आपको जो उसका प्रेजेंट भी समझ भी आए, फ्यूचर भी समझ में आए, उस कंट्री की एम्बिशन समझ में आए कि वो कहां से बिलोंग करता है, कहां जाने की कोशिश कर रहा है। अगर आप इंडिया पाकिस्तान के पार्टीशन को नहीं समझोगे तो आज के उसके रिलेशन को कैसे समझोगे। इसी को जो है आपको पुराने कॉन्टेक्स्ट में पढ़ना है, एंशिएंट, modern और medieval में। और जो है किसी के कंट्री का आप जो है कल्चर और सिविलाइजेशन भी इससे डिटरमाइन कर सकते हो अगर आपने उसकी history पढ़ ली है तो। अब नेक्स्ट ये फैक्ट आता है कि जो history है और जो कल्चर, मतलब सॉरी जो कल्चर है और जो सिविलाइजेशन है, दोनों में फर्क क्या है। देखिए कल्चर मतलब क्या होता है कि सारे के सारे ह्यूमन एक्टिविटीज जो थे वहां पे ह्यूमन बींग्स के, वो सारे जो अम्ब्रेला टर्म है जो कल्चर में कवर हो जाएगा। लेकिन जो फिजिकल एम्फेसिस देंगे फिजिकल एस्पेक्ट्स पे कि जो है क्रिस क्रॉस पैटर्न था या कैसा था, जो घर बनाते थे वो कैसे बनाते थे, तो ये जो फिजिकल एस्पेक्ट होंगे वो आपके उनके सिविलाइजेशन में पढ़ेंगे। इसीलिए जो है हम इंडस वैली सिविलाइजेशन और इंडस वैली जो कल्चर है उसको अलग अलग पढ़ते हैं। सिविलाइजेशन में हम उनके जो है आर्किटेक्चर, पॉटरी ये सब पढ़ते हैं, और जो कल्चर है उसमें हम उनका पूरा जो रिलीजियस वगैरह में कुछ भी मिले, कुछ जो रिटन फॉर्म हालांकि डिसाइफर तो नहीं हुआ है, लेकिन जो उनके टेक्स्ट वगैरह हैं जो लिखे हुए हैं, तो उन सब चीजों को देखने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि सोसाइटी कैसी थी। यही होता है कल्चर और सिविलाइजेशन का फर्क। नेक्स्ट एक फैक्ट है कि विष्णु पुराण में यह लिखा हुआ है कि जो इंडिया है सी के नॉर्थ में लोकेटेड है और हिमालय के साउथ में लोकेटेड है। बिल्कुल सही है, आज भी वैसी कंडीशन है। और इंडिया की जो कंट्री की शुरुआत हुई है इंडिया से ही हुई है, हम यहीं के हैं, ऐसा लिखा हुआ है विष्णु पुराण में। फिर एक एंशिएंट हमारे वैदिक ट्राइब थी, ऋग्वेद में एक ट्राइब का नाम दिया गया भरत। तो माना जाता है कि भरत जो आज हमारा भारत नाम पड़ा है उसी ट्राइब के नाम पे पड़ा है, क्योंकि वो काफी डोमिनेंट ट्राइब थी, स्ट्रॉन्ग ट्राइब थी। चूंकि इस एरिया में इंडस जो है वेस्टर्न एरिया से आप आएंगे एशिया से या यूरोप से तो इंडस पड़ेगा, तो इस एरिया को इंडस वैली के नाम पे जो है इंडिया का नाम दिया, वो दिया था हकामानी ईरानियंस ने फर्स्ट ये उन्होंने ये काम किया था। फिर एक टर्म आता है सप्त सैंधव। सप्त सैंधव का मतलब होता है सेवन रिवर्स ऑफ सरस्वती से रिलेटेड या इंडस से रिलेटेड जो सेवन रिवर्स की बात हुई है, वो जो जोरोएस्ट्रियंस का जो होली बुक है, उनकी जो धार्मिक बुक है जेंड अवेस्टा, उसमें जो है सप्त सैंधव नाम का जो टर्म मिलता है, और आपको जो है सप्त सिंधु आपके वेदों में भी मिलता है। तो अगर आपसे कोई पूछे भी कि वो कौन कौन से रिवर हैं, तो देखिए सरस्वती, सिंधु है ना, वितस्ता, अस्किनी, इरावती या जिसको कि हम लोग परुष्णी भी बोलेंगे, विपासा है ना, शतुद्रु या जिसको हम शतुद्री भी बोलेंगे। आज के टाइम में सिंधु जो था उसका नाम इंडस पड़ गया, और जो वितस्ता थी उसका नाम झेलम पड़ गया। अस्किनी जो है चेनाब बन गई, इरावती जो है वो रवि बन गई, विपाशा जो है वो ब्यास बन गई, और जो शत्रुदु था वो सतलज को बोलते हैं आज। देखिए जब ग्रीक की बात करेंगे तो उन्होंने क्या बोला कि सिंधु रिवर को उन्होंने इंडस बोलना शुरू कर दिया। अब जोरोएस्ट्रियनिज्म की ही जो दो बुक की बात करें, एक तो हमने पहले पढ़े जेंड अवेस्टा, लेकिन उसके अलावा दो बुक की बात करें, मेहर यश्त और यसना ऑफ ईरानियंस, जो उनकी ईरानियन की जो है यसना और जो है मेहर यश्त, अगर इसकी बात करें जोरोएस्ट्रियनिज्म की, तो वहां पे जो है सप्त सिंधु को हप्त हिंदू बोला गया। देखिए मिलते जुलते सिमिलर टर्म है। फेमस ग्रीक हिस्टोरियन हेरोडोटस थे वो, उन्होंने जो है क्या किया कि जो छत्रप थे, पर्शियन एम्पायर के छत्रप थे, पर्शियन एम्पायर जो अपना टैक्स कलेक्शन करते थे उसके हिसाब से पूरे साम्राज्य को जो है अलग अलग छत्रप में बांट देते थे, उसको हम लोग सत्रप भी बोलते हैं। तो जो ग्रीक हिस्टोरियन हेरोडोटस थे वो सत्रप पे लिखते थे, अपनी जो है उनकी एनालिसिस होती थी। तो उन्होंने जो है जो आपके इंडिया के साइड वाला जो सत्रप था उसको जो है इंडोस बोला था। देखिए इंडोस बोला था, यही, और वो इंडोस जो था एक छत्रप था पर्शियन एम्पायर का, जिसमें हमारा इंडिया का जो है वेस्टर्न पार्ट आता था। अच्छा, चाइनीज क्या बोलते थे? देखिए जब बुद्धिस्ट रिलीजन जब चाइना में सबसे पहले गया, कब गया? फर्स्ट सेंचुरी एडी में। तो उस टाइम पे तो चाइनीज जो थे इंडिया को बोलते थे तिएनचू या फिर ये देखिए चुआनलू बोलते थे इंडिया को। लेकिन बाद में जब आपको पता ही है, मैंने पहले लेक्चर में पढ़ाया था कि जुएनजांग इंडिया आए थे, तो उस टाइम पे उन्होंने एक टर्म पॉपुलर कर दिया इंडिया के लिए, यिंतु, यिंतु बोलने लगे। फिर आपको पता ही होगा कि पाणिनि ने, पाणिनि जो थे 400 बीसी के संस्कृत के ग्रामेरियन थे, उनकी जो बुक थी ग्रामर पे संस्कृत की अष्टाध्यायी थी, 8 चैप्टर्स। तो उसमें उन्होंने ये बोला था कि अगर आप कंबोज, कंबोज मतलब आपका कश्मीर का एरिया हो गया, उससे लेकर मगध तक जाएंगे तो उसमें 22 डिस्ट्रिक्ट पड़ते हैं, उसमें एक डिस्ट्रिक्ट जो है वो भारत है, तो हो सकता है कि इसी के नाम पे भारत नाम पड़ा हो। अब इंडिया का एक और नाम आप तो सारे लोग जानते हैं कि आर्यवर्त है, तो आर्यवर्त कहाँ है? पतंजलि जिन्होंने योग सूत्र लिखा था 150 बीसी में, उनके जो बुक है उसमें हमें क्या मिलता है? आर्यवर्त का मेंशन मिलता है। अब चलिए इंडिया का छोटा सा टॉपिक है होली रिवर्स देख लेते हैं कौन कौन से हैं। गंगा सबको पता है, यमुना सबको पता है, सरस्वती सबको पता है, लेकिन ये जो है लुप्त हो गई है, लेकिन होली तो रिवर है, गंगा यमुना सरस्वती अभी भी नाम देना है। गोदावरी आपके जो है डेक्कन एरिया में हो गई, नर्मदा जो है मध्य प्रदेश में हो गई और वहां से मतलब जो है गुजरात भी जाएगी। सिंधु इंडस को और कावेरी ये भी साउथ में हो गई। ये सारी जो है इंडिया की होली रिवर्स हैं। तो उसी से बात निकलेगी कि होली सिटीज कौन कौन सी हैं। तो देखिए मैप में बना दिया मैंने, उत्तराखंड में आपको पता ही है हरिद्वार है। फिर जब आप यूपी जाओगे तो यहाँ पे मैंने आपको तीन होली सिटीज बताई, मथुरा बहुत इंपॉर्टेंट है, अयोध्या इंपॉर्टेंट है और जो है आपकी काशी इंपॉर्टेंट है। फिर आप जब बिहार जाओगे तो वहां पे गया इंपॉर्टेंट है। जब आप मध्य प्रदेश देखोगे तो उज्जैन है, उज्जैन तो आज है लेकिन पहले अवंतिका थी। जब आप देखोगे गुजरात तो ये देखो सौराष्ट्र में आपकी द्वारिका इंपॉर्टेंट है और लास्ट में देखो साउथ में बहुत इंपॉर्टेंट है कांचीपुरम, है ना, कांचीपुरम तमिलनाडु में।
अब ये जो नेक्स्ट टॉपिक है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि शंकराचार्य जो थे, जिन्होंने जो है अद्वैतवाद दिया था, शंकराचार्य ने जो है चार मोनास्ट्री स्टैब्लिश की थी इंडिया में, नॉर्थ, साउथ, वेस्ट और ईस्ट, मतलब पूरा पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, चार जो है उन्होंने मोनास्ट्री डेवलप की थी। तो उसका जो है नाम जानना है। तो देखिए सबसे पहले जो है यहाँ पे देखिए कि उन्होंने क्या स्टैब्लिश किया था नॉर्थ में। देखिए ये जो है आपके उत्तराखंड में उन्होंने बद्री केदारनाथ के एरिया में, हिमालयाज में देखिए जो स्टैब्लिश किया था वो था ज्योतिर्माथा पीठम, ज्योतिर्मठ मठ बोलिए, ज्योतिर्मठ पीठम, पीठ है ना, ज्योतिर्मठ पीठम जो है उन्होंने उत्तराखंड में ये देखिए बद्रीनाथ और केदारनाथ के एरिया में स्टैब्लिश किया था। फिर जो नॉर्थ हो गया तो उसके जस्ट अपोजिट साउथ चले जाइए। साउथ में जो है मैसूर का जो एरिया है उसके पास में जो है उन्होंने शारदा पीठम या श्रृंगेरी जो है पीठम स्टैब्लिश किया था। श्रृंगेरी मठ बोल दीजिए या शारदा पीठम बोल दीजिए, ये कर्नाटक के मैसूर वाले एरिया में हो गया। अब चलते हैं ईस्ट एरिया में, तो ईस्ट इंडिया में जो है उन्होंने यहाँ पे देख सकते हैं आप गोवर्धन पीठम मठ स्टैब्लिश किया था, ये जो है आपके पुरी में पड़ेगा। और जो वेस्ट इंडिया में है उन्होंने द्वारका पीठम को स्टैब्लिश किया था, ये गुजरात में, तो ये इसे अभी अभी तो होली सिटी मैंने आपको पढ़ा ही था। तो द्वारका पीठम जो है उसको हम लोग यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नीचे वाला देखिएगा, कालिका पीठ भी बोलते हैं। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो है स्टोन एज। देखिए नेक्स्ट लेक्चर में तो हम लोग इंडस वैली चलेंगे, लेकिन उसके पहले जो है हमें स्टोन एज पढ़ना होगा। पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक, चैल्कोलिथिक, ये सारी चीजें हमें देखनी होंगी। तो स्टोन एज की खासियत यह है कि आपको बहुत सारे इसमें स्टोन टूल्स मिलते हैं और अलग-अलग टाइम पे जो है आपको अलग-अलग साइज के अलग-अलग तरीके के टूल्स मिलते हैं। तो जैसे ह्यूमन की सिविलाइजेशन के लिए, ह्यूमन के डेवलपमेंट के लिए टूल्स की जरूरत पड़ती है, उसी तरह आपकी जो है समग्र तैयारी होने के लिए भी आपको टूल्स की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ तो आप वीडियो तो देख ही रहे हैं, लेकिन इसका जो कॉम्प्लीमेंट्री सप्लीमेंट्री पार्ट है वो आपको जो है हमारे पेड ग्रुप पे मिलेगा। तो आप अगर हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये देखिए दो नंबर्स दिए, आप इसमें कॉल कर लीजिए, हमारे साथ जुड़ जाइए, क्योंकि वो बहुत जरूरी है आपकी तैयारी के लिए। और साथ ही साथ ये फ्री में जो हमारी सर्विसेज यहाँ पे आपके लिए डेली चलती रहती हैं, आपको टेलीग्राम पे स्टडी फॉर civil services बिल्कुल ज्वाइन कर लेना है। बाकी आप हमें ट्विटर पे भी फॉलो कर लीजिए। देखिए हम सारे UPSC, BPSC, UPPSC, UP triple S C और जो है ईपीएफओ के लिए हमारा जो है बहुत खास कोर्स चल रहा है, तो आप इसको ज्वाइन कर लीजिए हमारे चैनल पे। और आप इन दो नंबर्स पे कॉल करके आज ही जो है पेड ग्रुप में आ जाइए हमारे, बिल्कुल आपका स्वागत है। तो वो तो हो गई पढ़ाई के टूल की बात। अब चलिए हम देखते हैं स्टोन टूल्स। स्टोन टूल्स में देखिए कि एंशिएंट history जो है, जो डिफरेंट टाइप के स्टोन टूल यूज किए जाते थे उसी के हिसाब से उनकी डिवीजन भी की गई है डिफरेंट पीरियड की। पहले आता है पैलियोलिथिक पीरियड, वो 2 मिलियन बीसी से लेके 10,000 बीसी तक चलता है। फिर आता है बीच वाला मीजोलिथिक पीरियड, जो है आपके 10,000 बीसी से शुरुआत हो जाएगी और 8,000 बीसी तक चलेगा। फिर नियोलिथिक या न्यू स्टोन एज चलेगा और वो जो है 8,000 बीसी से यहां से लेके 4,000 बीसी तक चलेगा। Then we will go to chalcolithic period. Chalcolithic period को हम लोग कॉपर एज भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें जो है स्टोन टूल के साथ हमने जो है कॉपर के टूल भी यूज करने शुरू कर दिए थे। तो 4000 बीसी से चलेगा ये 1500 बीसी तक। फिर जो है उसके बाद आयरन एज आ जाएगा और वैदिक काल की शुरुआत हो जाएगी। ये चलेगा आपके 1500 बीसी से 200 बीसी तक आयरन एज।
आप इमेज में देख सकते हैं कि ए बी सी डी जो है, कैसे जो स्टोन टूल की डेवलपमेंट हुई है। सबसे पहले देखिए काफी ब्लंट बड़े से थे, फिर थोड़ा जो साइज घटा, फिर आप काफी जो शार्प हो गए और लास्ट में very sharp, very sharp the microliths. तो ऐसा जो इनका डेवलपमेंट हुआ था और उसके हिसाब से जो है सिविलाइजेशन का हमने डिवीजन कर दिया है। सबसे पहले शुरुआत होगी पैलियोलिथिक पीरियड की, जिसको हम लोग ओल्ड स्टोन एज भी बोलते हैं, सबसे शुरुआती काल है। तो स्टोन एज पहले होता क्या है, नाम से ही पता चल रहा है कि जिस एज में, जिस पार्टिकुलर सिविलाइजेशन में लोग जो है स्टोन पे डिपेंडेंट होते थे, मेटल बिल्कुल नहीं था, उसको हम लोग स्टोन एज बोलते हैं। तो वो क्या करते थे, वो स्टोन के टूल्स बनाते थे और स्टोन के जो टूल्स होते थे उससे वो तो शिकार वगैरह करेंगे, लेकिन रहते कहाँ थे, स्टोन के केव्स या रॉक केव्स में रहते थे, वहीं रहते थे, अपना घर नहीं बनाते थे, वहीं उनकी लाइफ बीतती थी केव्स में। तो ये काफी अर्ली पीरियड था जो मैन जो है, आज तरह का मैन वो डेवलप नहीं हुआ था, होमोसेपियंस के पीछे की बात हो रही है। इस पीरियड में जो है मैन स्ट्रगल करता था काफी, क्योंकि उनका जो है परमानेंट कोई बसेरा भी नहीं था, परमानेंट कोई भोजन उठाने की भी तकनीक नहीं थी, तो वो जो है नेचुरल कलामिटीज वगैरह से परेशान रहता था। और जो खाना लेता था वो कैसे करता था, देखिए हंटिंग करता था और जो है फ्रूट वगैरह को गैदर करता था, रूट्स वगैरह उखाड़ के खाता था, इसीलिए हम इनको हंटर गैदरर भी बोलते हैं। और यहाँ पे ये याद रखिएगा कि इसको कुक नहीं कर रहे हैं, हंटिंग गैदरिंग वो कच्चा मीट खा रहे हैं। ये ज्ञान सर ने क्विज में पूछा भी था, तो आपका यहाँ से ये जो क्वेश्चन है सॉल्व हो जाएगा अगर आप इस लेक्चर को सुनेंगे। तो हंटिंग करते थे और जो है गैदरिंग करते थे, इसे इनको जो है हंटर गैदरर भी बोलते हैं। अब देखिए एक और बात, history की डिवीजन इस बेसिस पे भी की गई है कि जो आपको है रिटन डॉक्यूमेंट क्या मिला। तो रिटन रिटन डॉक्यूमेंट के हिसाब से सुनिए कि एक पीरियड ऐसा जहाँ पे कोई भी रिटन एविडेंस, मतलब कोई भी ना शिलालेख मिले, ना कोई पेपर मिला, ना कोई ताड़ पे लिखा हुआ मिला, कुछ भी नहीं मिला, ना ताम्रलिप्ति मिले, कुछ भी नहीं मिली, तो वो जो एरा होगा वो प्री हिस्टोरिक। प्री हिस्टोरिक इसलिए क्यों? क्योंकि history की जो हम पढ़ने की शुरुआत कर रहे हैं, एक तरह से हमें लिखने को जो मिल रहा है वो लिखने को वहाँ पे कुछ नहीं मिल रहा था, लिखा हुआ कुछ नहीं मिल रहा था, तो उसको हम लोग जो है प्री हिस्टोरिक पीरियड बोलेंगे। नेक्स्ट होता है प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड। उसमें यह होता है कि आपको जो है एविडेंस है कि हाँ स्क्रिप्ट है, कहीं कहीं लिखा हुआ है, लेकिन जो है आपने उसको डिसाइफर नहीं किया आज तक। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन पे आपको लिखा हुआ तो बहुत कुछ मिल रहा है, लेकिन आपने क्या है सीलिंग वगैरह पे भी लिखा हुआ है, तो वो जो लेकिन उनकी जो स्क्रिप्ट है आज तक आपने डिसाइफर नहीं की है, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन क्या हो जाएगा, जो है आपका वो है प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड हो जाएगा कि एविडेंस तो है स्क्रिप्ट का लेकिन डिसाइफर नहीं हुआ, समझ में नहीं आया। जो प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड है ऑब्वियसली प्री हिस्टोरिक पीरियड और हिस्टोरिक पीरियड के बीच में आएगा। जो टाइम है आपका आफ्टर विच आपको रिटन डिस्क्रिप्शन मिलने लगे और आपने उसको डिसाइफर भी कर लिया तो उसको हिस्टोरिक पीरियड बोलेंगे, जो इसको आप आराम से पढ़ सकते हो। तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन ये उठता है कि यह स्टोन एज जो था वो कहाँ था? ऑब्वियसली स्टोन एज जो था वो प्री हिस्टोरिक पीरियड में था। उस समय पे क्या ही आपको लिखा हुआ मिलेगा, बिल्कुल कल्चर जो थी वो डेवलप नहीं थी, सिविलाइजेशन डेवलप नहीं थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये उठता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन क्या थी। देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन में क्या प्रॉब्लम थी कि आपको लिखा हुआ तो मिला, लेकिन आपने डिसाइफर नहीं किया तो आपने उसको बोल दिया कि प्रोटो हिस्टोरिक है। लेकिन यहाँ ये दिया हुआ है कि वैदिक कल्चर भी जो था वो प्रोटो हिस्टोरिक था। ये क्यों है, आपको कंफ्यूजन होगा? ये इसलिए है कि वैदिक कल्चर में जो इंफॉर्मेशन की पासिंग होती थी वो देखिए बोल के होती थी, श्रुति होती थी, रिटर्न डॉक्यूमेंट नहीं है। जो ऋग्वेद वगैरह भी बाद में संकलन किया गया है, mouth to mouth, ear to ear ये चीजें ट्रांसफर होती थी, तो वैदिक कल्चर भी जो है प्रोटो हिस्टोरिक में आ जाएगा और जो आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन है वो भी प्रोटो हिस्टोरिक में आ जाएगा। और ये भी ज्ञान सर ने क्विज में पूछा था, तो आपका क्वेश्चन एक और सॉल्व हो जाएगा यहाँ से। और जो हिस्टोरिक पीरियड है वो आपका सिक्स सेंचुरी ऑनवर्ड से, सिक्स सेंचुरी बीसी बोल रहे हैं, वहाँ से शुरुआत हो गई। अच्छा, इंडिया में जो है सबसे पहले स्टोन सिविलाइजेशन के जो है कैटेगराइजेशन कब की गई? देखिए हर जगह की आप ये याद रख लीजिएगा कि हर जगह का सिविलाइजेशन स्टोन एज हो, नियोलिथिक कुछ भी एक टाइम पे नहीं होता, हर जगह की अलग अलग टाइम पे डेवलपमेंट हुई है। ये आपने कैटेगराइजेशन कर दिया, लेकिन यूरोप में कुछ और होगा, इंडिया में कुछ और होगा। तो इंडिया में जो स्टोन सिविलाइजेशन की कैटेगरी जो है स्टार्ट हुई थी वो 1863 में अंग्रेजों द्वारा हुई थी। Archaeological of survey of India ने किया था, ये उन्हीं की बनाई हुई बॉडी है। आगे हम वो भी पढ़ लेंगे कि एएसआई होता क्या है। जब हम पैलियोलिथिक पीरियड को पढ़ेंगे तो उसको भी हम तीन पार्ट में डिवाइड कर देंगे। एक तो लोअर पैलियोलिथिक एज जो है सबसे पुराना वाला, वो जो है आपके वन लाख बीसी तक चलेगा। फिर जो मिडिल पैलियोलिथिक एज है वो चलेगा आपके वन लाख बीसी से फोर्टी थाउजेंड बीसी तक, और जो अपर पैलियोलिथिक एज है जो रिसेंट वन है वो फोर्टी थाउजेंड बीसी से लेके टेन थाउजेंड बीसी तक चलेगा। उसके बाद जो है मीजोलिथिक पीरियड की शुरुआत हो जाएगी। तो जो आपका यहाँ पे सबसे पहले लोअर पैलियोलिथिक एज है उसके बारे में पढ़िए। यहाँ पे क्या करते थे लोग, मैंने आपको पहले ही बताया था, हंटर और गैदरर होते थे, टूल्स यूज करते थे, स्टोन के बने हुए टूल्स यूज करते थे, एक्सेस, कुल्हाड़ी, चॉपर जो है ना, उसको चिपटा करके किसी चीज को चॉप करके मतलब ना वो मिक्सअप कर देना, इसके लिए क्लीवर्स बीच में फाड़ने के लिए। अर्लीस्ट लोअर पैलियोलिथिक साइट जो है आपके इंडिया में महाराष्ट्र में बोरी नाम की जगह में है। ये जो है टूल्स बनाने के लिए लाइमस्टोन का भी यूज करते थे। और एक मेजर साइट्स देख लीजिए कि इंडिया में कौन कौन सी हैं लोअर पैलियोलिथिक वाले की। सबसे पुरानी पैलियोलिथिक की जो आपकी मेजर साइट्स हैं, ये देखिए इंडिया हम जब यहाँ पे बोलेंगे तो पाकिस्तान वाला भी इंक्लूड करेंगे, क्योंकि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो काम करती थी उस टाइम पे तो दोनों कंट्री यूनाइटेड थे। एक जो है पाकिस्तान में आपको रीजन जानने की जरूरत नहीं कहा, लेकिन सोन वैली है, सोन रिवर बहती है, वहाँ पे जो है पाकिस्तान में आपका जो है लोअर पैलियोलिथिक का जो है वहाँ पे मिल जाएगा सबूत। फिर आप जो है राजस्थान के जो है थार डेजर्ट में चले जाइए, वहाँ पे भी कुछ साइट्स हैं, कश्मीर में भी हैं, मेवाड़ के प्लेन्स में भी है, राजस्थान का जो आपका मेवाड़ का प्लेन हो गया। फिर सौराष्ट्र गुजरात में, बाकी गुजरात में नॉर्मली और भी कुछ प्लेसेस हैं। सेंट्रल इंडिया मतलब मध्य प्रदेश वाले एरिया में जो नर्मदा के किनारे भी आपको लोअर पैलियोलिथिक के जो है साक्ष्य मिल जाएँगे। डेक्कन प्लेटो चले जाइए थोड़ा साउथ में, वहाँ भी छोटा नागपुर प्लेटो, यही झारखंड वाला एरिया, वहाँ भी होगा। और जो है कावेरी रिवर जो आपके साउथ में जो बहती है, साउदर्न मोस्ट जो है एक मेजर रिवर, उसके थोड़ा नॉर्थ में भी आपको जो है पैलियोलिथिक का जो है लोअर पैलियोलिथिक का साक्ष्य मिल जाएगा। यूपी के देखिए सोनभद्र जिले में जो है आसपास वहाँ पे ये जो है बेलन रिवर फ्लो करती है। तो बेलन वैली से जो है हमें बहुत कुछ चीजें मिली हैं, तो उसमें लोअर पैलियोलिथिक साइट जो है बेलन वैली में भी मिली हैं यूपी में। इसमें से जो मैंने आपको पैलियोलिथिक बताया तो मैंने आपको बोला सेंट्रल इंडिया। सेंट्रल इंडिया में पार्टिकुलरली ये बहुत फेमस है भीमबेटका केव्स जो है, मैंने आपको बताया था ना, रायसेन डिस्ट्रिक्ट में, मध्य प्रदेश के भोपाल से 45 किलोमीटर दूर। तो भीमबेटका केव्स जो है लोअर पैलियोलिथिक साइट में भी हैं और उसमें और भी पार्टिकुलरली कुछ दूसरे एज में भी हैं, लेकिन अभी आप ये जान लीजिए कि लोअर पैलियोलिथिक में भीमबेटका केव्स भी हैं और यहाँ पे जो है आपको रॉक शेल्टर और केव्स काफी मिल जाते हैं। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट ये बन गई 2003 में। Then we will go to middle palaeolithic age. इसमें जो स्टोन के टूल से देखिए थोड़े और तराश दिए गए, तो ब्लेड टाइप के है ना, चिसल और पॉइंटर, जब थोड़ा सब कुछ जो है ना थोड़ा शार्प हो जाएगा, स्क्रैपर्स और बोरर्स छेद करने के लिए, ऐसी ऐसी चीजें डेवलप होने लगी है। स्टोन की है लेकिन सारी, याद रखिएगा, मेटल नहीं आ रहा। तो वही बोल रहे हैं कि जो टूल्स होते हैं वो स्मॉलर हो गए, लाइटर हो गए, थिनर हो गए, थोड़े फाइन हो गए सारी चीजें। इंपॉर्टेंट मिडिल पैलियोलिथिक एज की साइट्स कहाँ है? वही जो आपको बेलन वैली मैंने बताया था आपको सोनभद्र के आसपास यूपी में। लूनी वैली, लूनी रिवर जो है राजस्थान से निकलती है और आपका जो सॉल्ट डेजर्ट है गुजरात में उसमें जाके खो जाती है, सी में नहीं पहुंच पाती। तो लूनी वैली जो है वहां पे आपको जो है मिडिल पैलियोलिथिक की साइट्स मिल जाएंगी। सोन और नर्मदा रिवर दोनों जो है मध्य प्रदेश से ओरिजिन होती हैं। सोन जो है बिहार में आके गंगा में मिल जाती है और नर्मदा तो सी में फ्लो कर जाती है गुजरात के थ्रू। तो इनमें भी आपको जो है मिडिल पैलियोलिथिक साइट्स मिलेंगी। और भीमबेटका में जो है देखिए कि लोअर पैलियोलिथिक साइट्स भी थी और जो है मिडिल पैलियोलिथिक साइट्स भी मिलेंगी। अब चले आइए अपर पैलियोलिथिक एज में। अपर पैलियोलिथिक एज में सबसे पहले ये रट लीजिए आपकी होमो सैपियंस का जो ओरिजिन हुआ अपर पैलियोलिथिक एज में हुआ। इसके पहले वाले जो थे एज जो एरा था उसमें होमो सैपियंस स्पीसीज नहीं आई थी, हम इसे मिलती जुलती थी लेकिन हमारे एंसेस्टर्स थे। इसमें है देखिए कि पहले स्टोन टूल की बात हो रही थी, यहां पे लोग कई सारे बोन के भी, हड्डियों के भी टूल यूज करना शुरू कर देंगे और नीडल्स एकदम है ना पतले पतले सुई जैसे चीजें यूज करने लगेंगे, हार्पून्स फंसाने के लिए, ब्लेड्स जो बनने लगेंगे, लेकिन मेटल नहीं, स्टोन का नहीं तो बोन का। फिशिंग टूल देखिए मछलियां पकड़ने लगे, और ब्यूरिन टूल्स, ये जो ब्यूरिन टूल होते हैं ये कुछ नहीं होता, ब्यूरिन टूल का मतलब होता है कि कुल्हाड़ी जो होती है ना बिल्कुल वैसा ही, मतलब हैंड हेल्ड ब्यूरिन टूल्स, आप इतना ही समझिए। और major sites of palaeolithic age जो है वहां पे देखिए आप कौन कौन सी हैं। बेलन फिर से आ गया यूपी वाला, तो हर जगह आ रहा है, देख रहे हैं आप पैलियोलिथिक में बेलन इतना फेमस है। सोन वाला वही मध्य प्रदेश की जो रिवर निकलती है वहां से। छोटा नागपुर प्लेटू जो है बिहार में, अब यहाँ पे झारखंड में हो गया, वहां भी आपको जो है अपर पैलियोलिथिक की साइट्स मिलेंगी। महाराष्ट्र चले जाइए, उड़ीसा चले जाइए, अब उड़ीसा को हम लोग क्या बोलेंगे, ओडिशा बोलेंगे। और ईस्टर्न घाट जो है आंध्र प्रदेश में, वहां भी आपको अपर पैलियोलिथिक की कुछ साइट्स मिल जाएंगी। भीमबेटका की जो पेंटिंग है पार्टिकुलरली देखिए, देखिए भीमबेटका में आपको सारे में मिल गई ना, लोअर मिडिल अपर सब कुछ। तो भीमबेटका में जो पेंटिंग्स की गई थी वो पार्टिकुलरली जो है इस एरा से बिलोंग करती है अपर पैलियोलिथिक एज में। तो ये कहा जा सकता है कि भीमबेटका की पेंटिंग जो थी वो होमोसैपियंस ने की थी।
तो यहाँ तक आपने सुना कि जो है पैलियोलिथिक एज की बात। अब चलिए हम चलते हैं मीजोलिथिक पीरियड में। मीजोलिथिक मतलब क्या है? मिडिल स्टोन एज। लिथ मतलब एक्चुअली स्टोन होता है, मीजो मतलब मिडिल, तो मिडिल स्टोन एज चलेंगे। देखिए मिडिल स्टोन एज की खासियत यह है कि इस टाइम पे क्या हुआ कि जो आपका जो क्लाइमेट था थोड़ा गर्म हो गया, वार्म हो गया और ह्यूमिड हो गया, थोड़ा पानी आ गया। तो ये जो मेजर क्लाइमेट चेंज हुआ उसके कारण क्या हुआ कि रेनफॉल जो थी वो बढ़ गई। अब खुद सोचिए कि रेनफॉल बढ़ जाएगी तो आपके जो फ्लोरा है, फौना पहले चलिए, फ्लोरा फौना मतलब फ्लोरा मतलब आपका वेजिटेशन बढ़ जाएगा। अब वेजिटेशन बढ़ेगा तो उसको खाने वाले एनिमल बढ़ेंगे, तो फ्लोरा और फौना दोनों जो है मीजोलिथिक पीरियड में आपके बढ़ गए काफी। और इसी पीरियड में क्या होता है कि पहले तो हम लोग जो ठीक है एनिमल्स का यूज करते थे वो लोग मार के खा जाते थे पहले पैलियोलिथिक में, लेकिन अब उन्होंने उनका डोमेस्टिकेशन शुरू किया कि ठीक है इनको पालेंगे, बड़ा करेंगे, फिर बाद में खाएँगे अच्छे से, या फिर उनका मिल्क लेंगे या फिर उनकी वूल लेंगे। तो ये सब चीजें जो है domestication of animal and plants. Plants का डोमेस्टिकेशन क्या बोल रहा हूं, देखिए एक वाइल्ड वेराइटी की प्लांट खाना जाके वहाँ से उठा के खा लेना अलग बात है, गैदर करके या हंट करके एनिमल को खा लेना अलग बात है, उनको अपने घर में पाल पोस के बड़ा करना, खेती करना, इन सब चीजें जो है मतलब डोमेस्टिकेशन करना जो है एनिमल और प्लांट का, इस टाइम पे जो है शुरू हो गया था मीजोलिथिक पीरियड में। और मीजोलिथिक पीरियड के स्टार्टिंग मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है, 12,000 ईयर्स अगो हो गई थी। तो जो पहला एनिमल था जिसको डोमेस्टिकेट किया गया, ये बहुत फेमस क्वेश्चन है कि पहला कौन सा एनिमल था जिसको डोमेस्टिकेट किया गया। तो देखिए आपको कुछ और लगेगा गाय भैंस, लेकिन नहीं, वो डॉग था। लेकिन याद रखना है डॉग का वाइल्ड एंसेस्टर था। आप ये नहीं बोलो कि उस टाइम के लोगों ने जर्मन शेफर्ड रख लिया था, है ना, लैब्राडोर रख लिया था, नो, वाइल्ड एंसेस्टर जो जंगली एंसेस्टर था वो अभी तो आपकी हाइब्रिड वेराइटीज है, उसको उन्होंने सबसे पहले डोमेस्टिकेट किया था। लेकिन ये तो फर्स्ट है। नंबर्स में क्या थे, देखिए मोस्ट कॉमन जो डोमेस्टिकेटेड एनिमल थे वो थे शीप, भेड़ और गोट्स। भेड़ और बकरी जो है सबसे ज्यादा जो है कॉमनली डोमेस्टिकेट किए गए। अच्छा, इस पीरियड में ऐसा है क्या डोमेस्टिकेशन वगैरह शुरू हो गया तो उन्होंने हंटिंग गैदरिंग बंद कर दी? नहीं, हंटिंग और गैदरिंग जो है फूड की वो चलती रही अभी भी। जो जो फर्स्ट ह्यूमन सिविलाइजेशन है गंगा प्लेन में, इसी मीजोलिथिक पीरियड में ही आया था। गंगा प्लेन में फर्स्ट ह्यूमन सिविलाइजेशन कब आया? मीजोलिथिक पीरियड में आया। एक और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात मैं बोलना चाहूँगा कि मीजोलिथिक पीरियड जो था उसमें जो स्टोन टूल होते थे वो माइक्रोलिथ होते, नाम से ही पता चल रहा है माइक्रोलिथ, छोटे स्टोन। तो छोटे छोटे स्टोन के टूल बनाने लगे। तो अब छोटे के स्टोन टूल से तो सब कुछ तो होगा नहीं, तो उसका क्या यूज करते थे? प्रोबेबली ये माना जाता है कि कोई बड़ा सा स्टोन है उसमें छोटा सा उसको आगे लगा दिया है ना, आगे लगा दिया। तो ये जो इनोवेशन उन्होंने की माइक्रोलिथ की, ये हुई थी मीजोलिथिक पीरियड में। ये बहुत आपको रिलेट करके याद रखना है कि microliths were inventions in Mesolithic period and these stone tools were probably stuck to the stones to be used for as saws and sickle. Saw मतलब होती है आरी, ये जो आप देख रहे हो एक आरी है। सिकल मतलब होता है हंसुआ। तो जो सिकल और सॉ में यूज करने के लिए जो माइक्रोलिथ्स थे वो मीजोलिथिक पीरियड में बने थे। इसके मेजर साइट देख लीजिए कुछ। ब्रह्मगिरी जो है आपको ब्रह्मगिरी हिल्स ये आपके कर्नाटक में मैसूर के पास है। नर्मदा आपके मध्य प्रदेश में है, नर्मदा वैली में ये मिलेंगे आपको कौन से मीजोलिथिक टाइम के जो है साक्ष्य। विंध्य ये भी आपके मध्य प्रदेश में हो गया, थोड़ा बहुत बाकी दूसरे स्टेट में भी है। गुजरात में भी आपको मिल जाएगा।
इतना ही नहीं है, यूपी में भी मिल जाएगा, जब विंध्य की बात होगी तो थोड़ा बहुत यूपी में भी मिल जाएगा। राजस्थान में एक सोजत नाम की जगह है, यहाँ भी आपको जो है स्टोन टूल्स और जो है बाकी जो चीजें हैं वो मीजोलिथिक पीरियड की वहाँ मिलेंगी। भीमबेटका केव देखिए अभी तक चलता आ रहा है हमारा, मीजोलिथिक पीरियड के जो साक्ष्य हमें भीमबेटका केव से भी मिलेंगे, ये तो आपके मध्य प्रदेश में है। गोदावरी का बेसिन साउथ में चले जाइए, गोदावरी के जो वैली है बेसिन है, वहाँ भी आपको मीजोलिथिक पीरियड के कुछ स्टोन टूल मिलेंगे। और ये एक जगह है सराय नहर राय, सराय नहर राय जो है उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ नाम के जिले में पड़ता है, तो सराय नहर राय में भी आपको मेजोलिथिक पीरियड के स्टोन टूल्स मिल जाएँगे। अब यहाँ जो इमेज आप कंफ्यूज मत होइएगा, ये नियोलिथिक पीरियड के, देखिए लिखा हुआ नौ पाषाण युग के कुछ उपकरण, ये नियोलिथिक पीरियड के हैं, मैं आपको मेजोलिथिक पढ़ा रहा हूँ तो प्लीज इसको यहाँ पे रिलेट ना करें। टूल्स जो थे इसमें मैंने तो आपको ये बताया कौन से, सिकल बताया है ना, और साथ ही साथ मैंने आपको आरी बताई। तो देखिए सिकल है, स्पेयर हेड्स है, ट्रेपेजिस है, ट्रायंगल्स है, क्रेसेंट है। क्रेसेंट मतलब क्या, moon shape, blade, triangle shape, trapezes जो है वो ट्रेपेजॉइड शेप होते थे, स्पीयर हेड्स है ना, भाले के पे आगे लगाने के लिए, माइक्रोलिथ है ना, भाले पे आगे लगा दो स्पीयर हेड बन जाएगा। नाइफ्स, छोटे छोटे माइक्रोलिथ के चाकू टाइप के भी बनाने लगे ये लोग टूल्स। एरो हेड्स, एरो में आगे लगाने के लिए, सिकल तो बताएँ, हार्पून फंसाने के लिए, और डैगर्स, डैगर क्या मतलब छोटे छोटे टूल जो है जैसे आपके मारने वारने के लिए एनिमल को, डैगर का भी वो बनाने लगे इसी टाइम पे मीजोलिथिक पीरियड में। तो मीजोलिथिक तो था वो छोटा सा था। अब चले आइए नियोलिथिक पीरियड में, नाम से पता चल रहा है नियोलिथिक, नया स्टोन एज, न्यू स्टोन एज। देखिए इस टाइम पे खासियत यह हुई कि एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई। फर्क है, मैंने आपको बोला पहले डोमेस्टिकेशन ऑफ प्लांट हुआ था, इसका मतलब ये नहीं कि प्रॉपरली एग्रीकल्चर की स्टार्ट हो गई थी। एग्रीकल्चर की स्टार्टिंग तो नियोलिथिक पीरियड से ही हुई है, और लोग जो है पहले नोमैड की तरह, घुमंतु भोटिये की तरह एक जगह से दूसरी जगह खाना बदोश की तरह चलते रहते, नहीं, अब उन्होंने सेटल्ड लाइफ, गाँव बसाने, जगह बसाने की शुरुआत की, सिविलाइजेशन की शुरुआत की। इसी पीरियड में, नियोलिथिक पीरियड में चक्की को डिस्कवर किया गया, व्हील की। आप खुद सोच लीजिए, व्हील बनता है तो आपकी कितनी चीजें होती हैं, चाहे मिट्टी का बर्तन बनाना हो, पॉटरी करना हो, या फिर आपको जो है कुछ गाड़ी बनानी हो, तो व्हील का जो है हर जगह उपयोग है। तो व्हील की शुरुआत ये नियोलिथिक पीरियड में हुई थी। और इस टाइम पे जो है देखिए रागी, वीट, ये ग्राम, रागी वीट ग्राम, रागी मोटा दाना हो गया, वीट और ग्राम आपके जो चना हो गया, ये जो है कल्टीवेशन इनका किया जाने लगा क्योंकि एग्रीकल्चर डेवलप हो गया था। और हॉर्सेस भी जो है आपको इसी पीरियड से मिलने लगेंगे। इसी पीरियड में जो है फायर की भी डिस्कवरी हुई, पॉटरी, क्योंकि व्हील बन गई तो पॉटरी बनने लगी, ये भी इसी पीरियड में हुआ। और आपको जो है मैंने पहले ही बताया था केव पेंटिंग्स ऑफ डांस वगैरह, केव पेंटिंग तो बताए थे, डांस वगैरह के केव पेंटिंग आपको जो है ये जो आर्ट है आपको नियोलिथिक पीरियड में देखने को मिलती है। और इस पीरियड में पहले जो तो है डेड का डिस्पोजल कैसे जैसे तैसे कर देते थे, अब ये जो है फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि इंटेंशनल डिस्पोजल, तैयारी करके कि ऐसे डेड को रखना है वैसे डेड को रखना है, इस चीज की शुरुआत भी जो है नियोलिथिक पीरियड में हुई। डेड को एक रिस्पेक्ट के साथ दफनाना वगैरह वो जो है नियोलिथिक पीरियड में स्टार्ट हुआ था।
अब यहाँ पे इस इमेज से कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे मैंने आपको बताया चैलकोलिथिक कल्चर का, वो मैं बाद में डिस्कस करूँगा। तो नियोलिथिक पीरियड के देखिए इंपॉर्टेंट साइट्स क्या हैं। सबसे पहले इनाम गाँव वेरी फ़ेमस एकदम रट लीजिए, महाराष्ट्र में पड़ता है। बुर्जा होम जो है कश्मीर में पड़ता है, श्रीनगर के आसपास ही। मेहरगढ़ जो है पाकिस्तान के बलूचिस्तान एरिया में पड़ता है। दावजाली हार्डिंग जो है आपके त्रिपुरा और असम के बॉर्डर पे पड़ेगा। असम में मेनली मानते हैं, थोड़ा बहुत त्रिपुरा में भी दावजाली हार्डिंग जो है ये एक नियोलिथिक साइट है। आंध्र प्रदेश में देखिए दो साइट मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, एक तो हल्लूर है और दूसरा पय्यमपल्ली है। ऐसे ही बोलेंगे आप, ठीक है, पय्यमपल्ली तक याद रहे। पय्यमपल्ली और हल्लूर जो है आंध्र प्रदेश में पड़ते हैं। फिर चले जाइए बिहार में, बिहार में एक चिरांड नाम की जगह है नॉर्दर्न बिहार में, वहाँ भी नियोलिथिक साइट है। और देखिए कि जो नियोलिथिक में जो आपको मैंने पहले बताया ना कि सेटल्ड लाइफ होने लगी, तो सेटल्ड लाइफ है तो आपको हाउसेस के बीच जो है एविडेंस मिलेंगे। अब चले आइए चैल्कोलिथिक पीरियड में। मैंने आपको पहले बोला था कि चैल्कोलिथिक पीरियड मतलब कॉपर का एज, स्टोन चल रहे हैं, साथ ही साथ जो है कॉपर आ गया, तांबा आ गया, और उसी के फ़ेज़ में एक ब्रॉन्ज भी आ जाएगा, कांसा भी आ जाएगा। तो ये जो चैल्कोलिथिक पीरियड है उसमें सबसे फ़ेमस तो आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन है, तो ये तो आपको याद होना चाहिए, अलग से आगे डिटेल देंगे। लेकिन इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है 2700 बीसी से 1900 बीसी तक फली फूली, और वो एक चैल्कोलिथिक पीरियड का सिविलाइजेशन था। इसके अलावा कुछ और थे क्या? हाँ बिल्कुल थे। देखिए नर्मदा रीजन में, मध्य प्रदेश के एरिया में ब्रह्मगिरी, देखिए ब्रह्मगिरी में साउथ वाला मैसूर वाला नहीं बोल रहा हूँ, नर्मदा के रीजन में ब्रह्मगिरी की बात कर रहा हूँ, वहाँ पे नवड़ा टोली नाम की जगह है, ये जो है एक चैल्कोलिथिक पीरियड की जगह है। बिहार का जो मैंने आपको नियोलिथिक में चिरांड पढ़ाया था, वो चिरांड जो है चैल्कोलिथिक में भी रहेगा गंगा के रीजन में। उसके अलावा वेस्ट बंगाल में जो है महिषादल नाम की जगह है, ये भी एक चैल्कोलिथिक पीरियड की जगह है। अब मैं यहाँ पे आपको रुक के चैल्कोलिथिक कुछ कल्चर के बारे में पढ़ाना चाहूँगा, ठीक है। चैल्कोलिथिक पीरियड बता दिया, एग्जांपल बता दिए, कुछ कल्चर देख लीजिए। चैल्कोलिथिक पीरियड के जो कल्चर हैं ये क्रोनोलॉजिकल हमने लगाए हैं, ठीक है। इसमें जो ऊपर वाला सबसे पुराना है, तो सबसे पहले था आहर बानस कल्चर। आहर बानस कल्चर देखिए राजस्थान में था, इसकी शुरुआत जो थी देख ली बहुत पहले 2800 बीसी से लेकर 1500 बीसी तक ये चला था। देन चला कायथा कल्चर। ये कायथा कल्चर और नीचे जो मालवा कल्चर है, ये दोनों जो है मध्य प्रदेश के मालवा रीजन में ही थे। मालवा रीजन वही जहाँ पे आपका इंदौर है। तो कायथा कल्चर और मालवा कल्चर ये चले twenty twenty four fifty BC से लेके 1400 बीसी तक। उसके बाद जो है आपका चला सावल्डा कल्चर। सावल्डा कल्चर जो है महाराष्ट्र के दैमाबाद नाम की जगह के आसपास है। 2300 बीसी से 2000 बीसी तक यह चला। फिर जॉर्वे कल्चर जो है महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश का जो मालवा का रीजन है, दोनों का जो बॉर्डर है, उस एरिया में डेवलप हुआ और ये चला 1500 बीसी से 900 बीसी तक। फिर चलता है प्रभास कल्चर और रंगपुर कल्चर। ये दोनों जो है एरिया गुजरात में पड़ते हैं, प्रभास कल्चर और रंगपुर कल्चर, और ये चले 2000 बीसी से लेके 1400 बीसी तक। तो ये चैल्कोलिथिक कल्चर जो है आप रुक के यहाँ पे फिर से देख लीजिएगा, ये हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
अभी तक जो मैंने आपको सिविलाइजेशन और पीरियड पढ़ाई, उसमें आयरन की डिस्कवरी नहीं हुई थी, लोहे की डिस्कवरी नहीं हुई थी। आप खुद सोचिए, लोहा इतना स्ट्रांग मेटल है, अगर आप इसकी डिस्कवरी कर लेते तो आप जो है जंगलों को अच्छे से काटते, खेती अच्छे से कराते। तो यहीं पे जो है जो है एक बड़ा जो मतलब वाटरशेड मोमेंट होगा और आयरन की डिस्कवरी हो जाएगी। आयरन की डिस्कवरी जो हो जाएगी, उसी टाइम पे जो आर्यंस जो है अराइव करते हैं, आर्यन जो है, और वैदिक पीरियड की शुरुआत होती है। इसी टाइम पे जैनिज्म और बुद्धिज्म भी डेवलप होता है, महाजनपद भी डेवलप होते हैं। जो महाजनपद थे, the first major civilization on the banks of the river Ganga after Indus valley. Indus valley क्या थी? इंडस वैली एक रिवर के किनारे की मेजर सिविलाइजेशन थी। उसके बाद जो रिवर के किनारे मेजर सिविलाइजेशन डेवलप हुई, वो महाजनपद की ही थी, जिस टाइम पे जैनिज्म और बुद्धिज्म भी डेवलप हुए। ये आपके गंगा के बैंक पे डेवलप हुई, इंडस, वो गंगेज के मतलब एरिया में। फिर से जो मैंने आपको पढ़ाया था उसकी थोड़ी और इंफॉर्मेशन डाली है ज्ञान सर ने, तो सुनिए आप। The whole stone age has been categorized in three parts, Palaeolithic, Mesolithic और Neolithic, on the basis of different tools used. Palaeolithic period, Mesolithic period और नियोलिथिक पीरियड। पैलियोलिथिक को मैंने ऑलरेडी बताया था कि पैलियोलिथिक पीरियड को लोअर में, मिडिल में और अपर में बांटा गया है। तो यहाँ पे जो स्टोन टूल है उसको सर ने यहाँ पे देखिए आपके लिए इजी में डाल दिया है। देखिए लोअर पैलियोलिथिक में हैंड एक्स मिल जाएगा, है ना। एक्स मतलब क्या? आरी, क्लेवर, क्लीव करने के लिए, और चॉपर उसको मतलब ठूसने के लिए। और उसके बाद जो है मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड में आपको जो है पॉइंट्स, बोरर छेद करने के लिए, स्क्रैपर फाड़ने के लिए, थोड़ा मतलब लेयर्स हटाने के लिए। और फिर जो ब्यूरिन्स हैं वो डेवलप हुई थी अपर पैलियोलिथिक पीरियड की बात है वो। यहाँ पे जो चॉपर वाला है, particularly chopper chopping pebble, pebble मतलब क्या? स्टोन छोटे छोटे। जो जो चॉपर पेबल जो आपके इक्विपमेंट थे सबसे पहले कहां मिले थे? सोन वैली जो मैंने आपको पढ़ाया था सबसे पहले, वो पंजाब के पाकिस्तान में पड़ता है। सोन वैली जो है सोन रिवर की वैली में ही है। तो वहां पे आपको जो है चॉपर चॉपिंग पेबल सबसे पहले मिलते हैं। और जो फर्स्टली जो हैंड, ये भी आ सकता है ना एग्जाम में कि चॉपर चॉपिंग सबसे पहले पेबल इक्विपमेंट कहां मिले, तो सोन वैली पंजाब पाकिस्तान में। जो हैंड एक्स की बात हो रही है यहाँ पे, मैंने आपको बताया ना हैंड एक्स, वहां पे भी लोअर पैलियोलिथिक में। तो हैंड एक्स मतलब ये जो इक्विपमेंट है, हैंड एक्स क्या होता है? आपकी कुल्हाड़ी। ये मिली आपके वदा मदुरई में और साथ ही साथ अतीरा पक्कम में। ये जो दोनों लोकेशन है, देखिए नाम कैसे याद रहेगा, मदुरई लगा हुआ लास्ट में, तो, तो मदुरई भी तमिलनाडु में है, अतीरा पमक्कम भी जो है वो भी मद्रास के आसपास है। तो ये जो एरिया है तमिलनाडु में पड़ेंगे आपके, यहाँ पे जो आपके first time hand axe equipment मिले थे स्टोन के, वो जो दो प्लेसेज हैं, पहला है वदा मदुरई और दूसरा है अतीरा पक्कम, ये दोनों मद्रास के आसपास हैं। और सुनिए, इस टाइम पे आपको जो अदर टूल भी मिले, जैसे कि क्लीवर के या स्क्रैपर के। अब यहीं पे नाम आता है, ज्ञान सर ने इस पे क्विज भी लिया था कि ये जो आपका जो हैंड एक्स वगैरह मिला उसकी डिस्कवरी किसने की, सबसे पहले खोजा किसने। देखिए रॉबर्ट ब्रूस फुट नाम के एक ब्रिटिश जियोलॉजिस्ट थे, लेकिन वो जियोलॉजिस्ट तो थे ही, साथ ही साथ जो आर्कियोलॉजिस्ट भी थे। तो आपको याद रखना है, ये आ चुका है pcs में कि रॉबर्ट ब्रूस फुट जो थे वो एक ब्रिटिश जियोलॉजिस्ट थे, साथ ही साथ जो है आर्कियोलॉजिस्ट भी थे। अब जो जियोलॉजी कर रहा है उसके लिए आर्कियोलॉजी करना थोड़ा आसान हो जाता है। भूगर्भ शास्त्री जो है पुरानी चीजों को पुरातत्ववादी भी बन जाता है कई बार।
यही जो रॉबर्ट ब्रूस फुट है 1863 एडी में उन्होंने सबसे पहले जो है हैंड एक्स जो है पल्लावरम नाम की एक जगह है मद्रास के पास। देखिए यहाँ पे मैनग्रोव फॉरेस्ट भी है, मैं गया था यहाँ पे। तो पल्लावरम जो मद्रास के आसपास है तमिलनाडु में, वहाँ पे फ़र्स्ट टाइम हैंड एक्स मिला था रॉबर्ट ब्रूस फुट को। उनके जो दोस्त थे किंग, उन्होंने जो है पैलियोलिथिक एज का अतीरा मपक्कम जो मैंने ऊपर आपको पढ़ाया ना, अतीरा मपक्कम में वहाँ पे क्या मिला था? फ़र्स्ट हैंड एक्स। अतीरा मपक्कम में जो है उनके दोस्त जो है, किनके दोस्त? रॉबर्ट्स ब्रूस फुट के दोस्त, उनका नाम था किंग, उन्होंने डिस्कवर किया था ये टूल और जो है उनको उन्होंने सबमिट किया था। ये तो हो गया आपके मद्रास की बात। ये जो सोन वैली पंजाब पाकिस्तान में, उसमें कब काम चला था? उसमें काम चला था 1935 में। ये देखिए 1863 में ही हो गया था आपका हैंड एक्स वाला। लेकिन सोन वैली 1935 में एक एक्सपेडिशन हुआ एल कैम्ब्रिज की टीम का, और उसकी जो लीडरशिप थी वो ले रहे थे डी टेरा। उन्होंने वहाँ पे क्या किया, रिसर्च वगैरह किया और कई जो है इंपॉर्टेंट साइट्स पाई सोन वैली में। सोन वैली की तो बात होगी, वो पाकिस्तान चला गया। तो बेलन वैली की बात करते हैं। बेलन वैली भाई सोनभद्र ज़िले के आसपास आपके यूपी में बेलन रिवर वैली, वहाँ पे मैंने आपको बोला बहुत साइट्स मिली हैं। तो बेलन वैली की जो पढ़ाई थी वहाँ पे वो जो रिसर्च किया गया वो किया गया जी आर शर्मा, जो कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के थे। और वहाँ पे जो 44 के आसपास आर्कियोलॉजिकल साइट्स मिली हैं बेलन वैली में, और ये सारी साइट्स जो हैं 44 मेनली जो हैं लोअर पैलियोलिथिक पीरियड से रिलेटेड हैं, काफ़ी पुराना। तो क्या ये स्टोन वाला ही मिला क्या? नहीं, देखिए apart from these tools statue मिले हैं मदर गॉडेस के, मदर गॉडेस के, जिनका पता नहीं चलता कि किस चीज़ के गॉडेस हैं, लेकिन मदर गॉडेस सिविलाइजेशन की गॉडेस मानी जाती हैं। उनकी जो स्टैच्यू मिली है वो स्टोन की नहीं, बोन की बनी हुई मिली है। और ये कहाँ मिली है? आपका जो बेलन वैली है, बेलन वैली में ही एक रीजन है लोहंडा नाला, वहाँ से मिली है बोन की बनी हुई मदर गॉडेस की मूर्ति, और उसको आज जो है इलाहाबाद के कौशाम्बी म्यूज़ियम में जो है सेफली रख दिया गया है। The middle palaeolithic period is also called Falak culture. मैंने आपको पैलियोलिथिक जो कल्चर पढ़ाया था, पीरियड जो पढ़ाया था, उसके जो मिडिल वाला जो पढ़ाया था, मिडिल पैलियोलिथिक, उसको जो हम लोग प्यार से फलक कल्चर भी बोलते हैं, फलक संस्कृति भी बोलते हैं, क्योंकि उस टाइम पे जो है आपको स्टोन के प्लेक्स मिलते हैं। प्लेक्स मतलब क्या हुआ, ऐसे है ना, फ्लैट सा जो स्टोन का है कटिंग करके रखा हुआ, तो स्टोन के जो प्लेक्स मिलते हैं वो आपको मिलते हैं मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड से। इसीलिए जो है हम मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड को फलक कल्चर भी बोलते हैं। प्लेक्स को हम लोग हिंदी में यहाँ पे फलक बोल रहे हैं। These tools were made of quartzite stones. ये जो आपको प्लेक्स मिल रहे हैं मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड से फलक कल्चर में, वो क्वार्टजाइट स्टोन के बने हुए थे। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जो पैलियोलिथिक पीरियड के पीपल थे वो कंप्लीटली नेचुरली जो है डिपेंडेंट होते थे नेचर पे, खाने पीने के लिए, हंटिंग करते थे, गैदरिंग करते थे। तो जो उस टाइम में तो फायर की डिस्कवरी हुई नहीं थी, कच्चा मीट खाते थे, वो रॉ मीट खाते थे। पैलियोलिथिक पीरियड के लेकिन जो पीपल थे वो फ़ार्मिंग और एनिमल हस्बेंड्री जो है उनके लिए बिल्कुल नहीं थी, मतलब वहाँ पे डेवलप नहीं हुआ था, तो फ़ार्मिंग और एनिमल हस्बेंड्री डेवलप नहीं हुई थी।
फायर नहीं आता तो रॉ मीट खाते थे, ये चीज़ें आपको जाननी चाहिए। पैलियोलिथिक के लिए बोल रहा हूँ। अब मैंने जो आपको ऑलरेडी टाइमलाइन समझा दी है, यहाँ पे वही टाइमलाइन दी हुई है तो मैं इसको रिपीट करना बहुत ज़रूरी नहीं समझता था। आप वीडियो पॉज करके ये टाइमलाइन चाहते एक बार देख लो, उसको कंसोलिडेट किया हुआ है। और ये जान लेना कि ये डेट जो होती है अप्रॉक्सीमेट होती है कि पार्टिकुलर डेट पे आज से पैलियोलिथिक शुरू हो गया, ऐसा कुछ नहीं होता। तो lower palaeolithic middle upper mesolithic neolithic chalcolithic फिर हड़प्पन सिविलाइजेशन वगैरह तो बाद में आएगा। तो ये सारे तो मैंने आपको बता ही दिए हैं। तो आप इसको आराम से पॉज करके एक बार देख लो। अब मुझे पता है कि स्टूडेंट्स को कहाँ प्रॉब्लम आती है, कुछ लोकेशन उनको इमेजिन नहीं हुआ होगा। तो बहुत सारी लोकेशन थी जो इजिली थी और बता दी थे मैंने कहाँ पे है। देखिए, राजस्थान में मैंने आपको सोजात बताया था, ये देखिए सोजात यहाँ पे राजस्थान में है। यूपी में आपको जो सोनभद्र के पास बेलन पड़ा है वो यहाँ पे है। और यहाँ पे जो है सराय नहर है, प्रतापगढ़ में पड़ता है। प्रतापगढ़ में और डमडमा वगैरह भी आगे पढ़ाऊँगा। तो प्रतापगढ़ में जो है तीन लोकेशन वेरी फ़ेमस, सराय नहर और बाकी दो मैं आपको आगे पढ़ाऊँगा। बोरी जो है देखिए महाराष्ट्र में पड़ता है। तो मैंने आपको पढ़ाया था कि जो मीजोलिथिक पीरियड था उसमें जो है माइक्रोलिथ्स वेरी फ़ेमस। तो ये जो मीजोलिथिक पीरियड में माइक्रोलिथ्स थे उनकी डिस्कवरी किसने की थी? देखिए विंध्य रीजन में माइक्रोलिथ की डिस्कवरी जो है सीएल कार्लिले ने की थी। इसी से जो है मीजोलिथिक पीरियड का इंडिया में पता चलता है। अभी तक तो है लिथिक की बात चल रही है, लेकिन ये जो बोन के स्केल्टन कब मिले? देखिए बोन के जो इक्विपमेंट मिलना अलग बात है, स्केल्टन कब मिला है ना, कंकाल कहाँ मिला? देखिए इंडिया में ह्यूमन बोन स्केल्टन जो है फ़र्स्ट टाइम जो है मीजोलिथिक पीरियड का मिला था, और वो मिला था गुजरात का एक प्लेस है लंघांज, लंगनाज, सॉरी गुजरात का एक प्लेस है लंगनाज, वहाँ से जो है आपको स्टोन के अलावा तो बाकी आपको जो ह्यूमन के बोन के स्केल्टन मिले थे। Human bone skeleton first of all mesolithic period का जो है लंगनाज नाम की जगह है गुजरात में, वहाँ से मिला था। और साथ ही साथ ऑब्वियसली चूँकि मीजोलिथिक है तो माइक्रोलिथ भी मिल जाएगा, एनिमल के बोन भी मिलेंगे, अब ह्यूमन के बोन मिलेंगे तो एनिमल के तो मिलेंगे ही, सिमेट्रीज भी मिलेगी जहाँ लोगों को दफनाया जाता था, अर्थ एंड पॉट्स भी मिलेंगे। और साथ ही साथ जो है मैंने आपको बताया था कि ह्यूमन बोन स्केल्टन मिले हैं, तो कितने मिले थे स्केल्टन? 14 ह्यूमन स्केल्टन जो है इस एरिया से, लंगनाज नाम की गुजरात के एरिया से पाए गए हैं। तो मैंने आपको बताया था कि मीजोलिथिक पीरियड में डोमेस्टिकेशन की शुरुआत हो गई थी। तो डोमेस्टिकेशन की शुरुआत जो है मीजोलिथिक पीरियड से एक्सकवेशन के बाद पता चली। तो अर्लीस्ट एविडेंस कहां पे मिला इंडिया में? देखिए इंडिया में आपका जो आदमगढ़ हिल्स हैं, होशंगाबाद मध्य प्रदेश में पड़ते हैं, वहाँ जो है आपको एनिमल के डोमेस्टिकेशन की बात पता चलती है। साथ ही साथ भीलवाड़ा जो है राजस्थान में, वहाँ पे एक बगौड़ रीजन है, वहाँ भी आपको एनिमल डोमेस्टिकेशन की बात चलती है। तो आदमगढ़ मध्य प्रदेश होशंगाबाद ज़िले में और बगौड़ जो है भीलवाड़ा ज़िले में राजस्थान में, यहाँ पे आपको एनिमल डोमेस्टिकेशन के जो है प्रूफ मिलते हैं। अब यूपी में जो है एक महादाहा नाम की जगह है, ये आर्कियोलॉजिकल साइट है। यहाँ पे जीआर शर्मा आपको बताएँ तो जीआर शर्मा ने काफ़ी बेलन वैली में भी रिसर्च किया था। तो यूपी का जो महादाहा एरिया है वहाँ पे जीआर शर्मा ने जो है एक जो है प्लेस के फाइंडिंग की, तो उसको उन्होंने तीन पार्ट में डिवाइड किया। एक पार्ट बोला लेक एरिया है, है ना, तालाब का एरिया। दूसरा स्लॉटर हाउस कॉम्प्लेक्स एरिया है, वहाँ पे एनिमल वगैरह को मारते होंगे खाने के लिए। और तीसरा जो है रेसिडेंस के साथ सिमेट्री का एरिया, सिमेट्री जहाँ दफनाते हैं लोगों को, रेसिडेंस का एरिया। तीन पार्ट में उन्होंने महादाहा को डिवाइड किया था जी आर शर्मा ने। वहाँ पे उन्होंने बोन और हॉर्न मेड टूल, देखिए बोन एक नॉर्मल बोन हुआ, एक हुआ हॉर्न जो सिंग वगैरह से बना हुआ है, तो दोनों टूल उनको जो है मिलेंगे और ज्वेलरी वगैरह भी मिलेगी बहुत लार्ज नंबर में। और स्लॉटर हाउस कॉम्प्लेक्स जो है वहाँ से खास करके बोन और हॉर्न मेड टूल्स मिलेंगे। और ये महादाहा कहाँ है? देखिए यूपी का जो प्रतापगढ़ जिला है बहुत फ़ेमस है, ये भी बेलन वैली के आसपास है, तो वहाँ से आपको महादाहा एरिया में ये चीजें मिली थी, बोन और हॉर्न के बने हुए टूल्स। मीजोलिथिक साइट है ये महादाहा। मैंने आपको दमदमा बोला था, तो दमदमा भी जो है एक मीजोलिथिक साइट है, वो भी यूपी के प्रतापगढ़ डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। और देखिए दमदमा में आपको जो है 41 ह्यूमन ग्रेव्स मिले हैं और उसमें से जो चार हैं उसमें डबल डबल बरियल के हैं, मतलब एक जो है ग्रेव में दो लोगों को दफनाया गया, ऐसे लोग हैं। तो कई बार ऐसा गेस किया जाता है कि पति पत्नी को साथ में दफना दिया, तो ऐसी चीजें जो है हम डिराइव करते हैं। ये जो डमडमा में है मीजोलिथिक साइट है, और साथ ही साथ मैंने आपको महादाहा पढ़ाया, जी आर शर्मा के ये रिसर्च है, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के थे। देखिए ये प्रतापगढ़ में जो है, इसके अलावा देखिए कि जो डबल ब्यूरियल्स मैंने आपको चार बताए थे, उसमें दो ब्यूरियल्स जो हैं मेल फीमेल के हैं, है ना, दो ब्यूरियल्स जो मेल फीमेल के हैं, तो कपल जैसा लगता है। वन ब्यूरियल जो है टू फीमेल बॉडीज हैं, और जो फोर्थ ब्यूरियल है, मतलब अलग अलग बता रहा हूं चारों के, उसमें दो मेल हैं, वन फीमेल बॉडी है। देखिए ऐसा चल रहा है। One triple burial grave is also found here, एक में ट्रिपल ब्यूरियल भी है, तो ये देख रहे हैं ना, दो मेल और वन फीमेल बॉडी, तो ट्रिपल ग्रेव वाला भी है। A grave with four human skeleton भी मिला है आपके सराय नहर राय में, जो कि प्रतापगढ़ जिले में है, जिसमें कि एक ग्रेव में चार ह्यूमन स्केलेटन है। अब मैंने लेक्चर के शुरुआत में जो आपको मेगालिथ बोला था, तो ये देखिए मेगालिथ। मेगालिथ जो है क्या है, ब्यूरियल साइट के अराउंड बड़े बड़े स्टोन होते हैं और ये ग्रेवयार्ड के एरिया के अराउंड होते हैं। और ये जो मेगालिथ साइट बनाई जाती है जनरली वो हैबिटेशन जहाँ रहने की जगह होती है उसे अलग बनाई जाती है। और माना जाता है कि ये मेगालिथ बनाने का पर्पस और घर से दूर बनाने का पर्पस ये है कि वो थोड़े रिचुअल्स वगैरह वहाँ करते होंगे ब्यूरियल के, और दफनाने के बाद के भी वहाँ हो सकता है पूजा पाठ करते होंगे, पोस्ट ब्यूरियल रिचुअल्स होते होंगे, या मेमोरियल वहाँ पे बनाते होंगे मेगालिथ पे, जो कि अब खो गया। तो ये जो है मेमोरियल में भी खो गया होगा, लेकिन एस्टिमेशन किया जाता है कि मेगालिथ जो है कल्चर है या मेगालिथ जो स्ट्रक्चर बनाई जाती है वो कहीं ना कहीं एक रिचुअल का पार्ट है डेड के लिए, या तो ब्यूरियल के टाइम पे या पोस्ट ब्यूरियल टाइम पे। अब कुछ जो है ब्यूरियल साइट आपको प्रिस्टीन कंडीशन में, मतलब एकदम प्रॉपर कंडीशन में मिलेंगी, देख सकते हो। कुछ जो है वार्प्ड कंडीशन में मिलेंगी, बिखरी खराब हो गई हैं टाइम के साथ। अगर हम बात करें ऑरेगन यूनिवर्सिटी यूएसए की जॉन आर लुकास की, तो उनका यह कहना है कि इलाहाबाद का एक एरिया है लेखाहिया, वहाँ से 27 ह्यूमन स्केलेटन के रेमिनेंट्स मिले हैं, बचे कुछ चीजें मिली हैं। फिर से भीमबेटका केव की बात आ गई, 45, 45 किलोमीटर दूर है भोपाल से। यूनेस्को ने जो है यहाँ की जो केव की पिक्चर्स हैं उनको जो 2003 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया। ये आपको याद रख लेना है कि भीमबेटका केव्स में जो है इंडिया में अगर देखें, इंडियन सब कॉन्टिनेंट को देखें, तो भीमबेटका केव्स में आपको अर्लीस्ट ट्रेसेस मिलेंगे ह्यूमन लाइफ की। एक लाख साल पुरानी ये शुरुआत हो जाएगी। लेकिन ये देखिए कोई सिविलाइजेशन इसको नहीं बोलते, तो वहाँ पे तो आपको द्वारका वाला याद रखना है एक तरह से।
खंबात वाला जो बताया था पिछले लेक्चर में। अच्छा पिछले लेक्चर में करेक्शन है, एक ने कमेंट किया था भाई ने, तो देखिए बिल्कुल सही बात है, वहाँ पे जो शाक संवत की शुरुआत थी वो गलती से वो मिसप्रिंटिंग हो गई थी, तो 78 बीसी नहीं, शाक संवत की शुरुआत जो है, शाक एरा की शुरुआत जो है 78 एडी से होगी, तो आप उसको करेक्ट कर लीजिएगा। अच्छा, भीमबेटका केव में जो पिक्चर मिलती है उसमें कौन कौन से एनिमल की मिलती है? देखिए एनिमल की एलिफेंट की मिल जाएगी आपको, सांबर जो है डियर का ही टाइप है, और डियर की मिल जाएगी। कुछ ऐसे एनिमल हैं जिनको जो आपको भीमबेटका केव्स की आप उनकी वॉल पे देख सकते हैं एज ए पेंटिंग। यहाँ पे सर ने थोड़ा सा और इनपुट दिया है, थोड़ी सी पेंटिंग की बात हो जाती है। देखिए इसीलिए जो भीमबेटका तो एक देखिए प्री हिस्टोरिक साइट है, तो प्री हिस्टोरिक साइट पे पेंटिंग का जो बेस्ट एग्जांपल है आपके रॉक शेल्टर जो है, केव्स जो है भीम भीमबेटका के हैं। ये रायसेन जिले मध्य प्रदेश में है, कई बार बता दिया। ये देखिए ये जो भीमबेटका केव्स हैं वो विंध्यन माउंटेन के फुट हिल्स में पड़ती हैं और जो आपका सेंट्रल इंडियन प्लेटू है उसके साउदर्न एज पे हैं। अच्छा, जब हम बात करेंगे रॉक कट पेंटिंग्स की अजंता की जो कि औरंगाबाद में है और बाघ की जो कि मध्य प्रदेश में है, तो वो पोस्ट मौर्यन पीरियड से रिलेटेड है, उसको हम बाद में देख लेंगे। और अगर अमरावती जो साउथ में है उसकी बात करें तो ये जो है केर्न आर्किटेक्चर में फेमस है और माना जाता है कि शुंगा पीरियड में या सातवाहन पीरियड में बनाया गया था। मैंने आपको पहले ही पढ़ाया था कि जो नियोलिथिक टाइम था उस टाइम पे जो है खेती की शुरुआत हो जाती है। तो grains were first produce in Neolithic age. Grains जो है नियोलिथिक एज में आने लगे और दो साइट्स में बहुत फेमस है। एक साइड पड़ती है आपके इंडिया में, और देखिए किस किस्मत की बात है कि जो इंडिया में जो पड़ती है वो वही बेलन वैली जो है उसी में एक प्लेस है कोल्डेहवा, कोल्डेहवा। और जो पाकिस्तान का जो बलूचिस्तान का एरिया बताया था मेहरगढ़, तो ये जो कोल्डेहवा और मेहरगढ़ में है वहाँ पर उसको सबसे पहले आपको जो है ग्रेन्स के जले हुए ग्रेन वगैरह के मिलते हैं, आपको वहाँ पे साक्ष्य मिलते हैं। ये नियोलिथिक साइट्स हैं, तो नियोलिथिक एज में जो है ग्रेन की फर्स्ट टाइम डिस्कवरी हुई थी और जो है हमें कोल्डेहवा, बेलन वैली उत्तर प्रदेश और मेहरगढ़ पाकिस्तान में इसके साक्ष्य मिलते हैं, वेरी फेमस। यहाँ पे आपको राइस और वीट दोनों के जो है एविडेंस मिल जाएँगे। इसके अलावा अगर आप जानना चाहें कि जो है इंसान क्या कंज्यूम करता है तो mainly eight types of food grains हम लोग कंज्यूम करते हैं modern human society. Barley, wheat, maize, millet, sorghum, mustard, oat and rice. These plant देखिए पहले तो ये वीड की तरह थे ना, जंगली थे, उसको जो है उन्होंने वहाँ से जंगल वगैरह से लाया, सीड बनाया, उससे थोड़ी प्लांटिंग वगैरह की, फिर धीरे धीरे जो है एग्रीकल्चर की शुरुआत जो है अलग अलग प्लेसेस में अलग टाइम पे हुई। मैंने आपको यह बताया कि जो राइस और वीट का जो है अर्लीस्ट एविडेंस आपको मिलता है कोल्डेहवा और मेहरगढ़ से, लेकिन सबसे पहला क्या था ग्रेन जिसको कल्टीवेशन किया गया था, तो वो था आपका बार्ली। बार्ली जो है जिसको हिंदी में हम लोग जौ बोलते हैं, वो फर्स्ट ग्रेन था कल्टीवेटेड बाय ह्यूमन। ये याद रख लीजिएगा, आ जाएगा आपकी यूपीएससी और जो one day exam है सारे में, कि बार्ली जो है फर्स्ट ग्रेन था जो कि ह्यूमन ने जिसकी कल्टीवेशन की, और वो कल्टीवेशन हुई 8000 बीसी में। और ये कहां किया गया था, ये देखिए आपसे काफी दूर वेस्टर्न एशिया का जो है एरिया और जो है मेडिटेरेनियन सी और ईरान के आसपास का जो एरिया वेस्ट एशिया का, वहाँ पे जो है बार्ली की जो सबसे पहले जो है कल्टीवेशन की गई थी, रोपाई की गई थी। और बाद में उसी एरिया में वीट जो है 8000 बीसी के अराउंड जस्ट बाद, मतलब बार्ली के जस्ट बाद जो है उसी थाउजेंड्स में, मिलेनिया में जो है वीट की, गेहूँ की शुरुआत हो गई थी। राइस जो था आपका वो थर्ड ग्रेन था जिसकी कल्टीवेशन की गई, और वो की गई मतलब बार्ली और वीट के 1000 साल बाद 7000 बीसी में। और जो राइस की कल्टीवेशन आपको रट लेनी है, सबसे पहले जो है चाइना का वेरी फेमस रिवर है यांगजे रिवर, ऐसे एकदम फ्लो करता है बीच से बीच। यांगजे रिवर का जो बेसिन है उस पे जो है राइस की कल्टीवेशन, और आज भी जो है चाइना में यांगजे रिवर के अराउंड जो है उसकी वैली में जो है राइस की बहुत ज्यादा कल्टीवेशन होती है। जब राइस हो गया, वीट हो गया, बार्ली हो गया, सबसे पहले बार्ली हुआ, फिर वीट हुआ, फिर राइस हुआ। अब तो मेज कहाँ से आया? देखिए मेज जो है बड़ा याद रखना आसान है। फर्स्ट एविडेंस जो मेज का मिला था वो मेक्सिको से मिला था। देख रहे हैं मेक्सिको और मेज मिलता जुलता नाम है। तो मेज जो है सबसे पहले कल्टीवेट किया गया था सेंट्रल और साउथ अमेरिका में 6000 बीसी में। फर्स्ट एविडेंस मिलता है मेक्सिको से। और जो मिलेट कहाँ से आया? देखिए मिलेट भी जस्ट लाइक राइस चाइना से आया 5500 बीसी में। और जो सोरगम कहाँ से आया? वो ईस्ट अफ्रीका से आया। अफ्रीका में ईस्ट अफ्रीका से जो सोरगम की शुरुआत हो जाती है 5000 बीसी में। तो बात आती है कि आपका सरसों कहाँ से आया? मस्टर्ड। तो मस्टर्ड की खेती जो है 5000 बीसी जो है साउथ ईस्ट एशिया में शुरुआत हुई। ये तो south east, south east Asian countries हैं। और ओट्स जो है आप बड़ा स्लिम होने के लिए आज खा रहे हो, ओट्स की शुरुआत जो है 2300 बीसी में यूरोप में हुई थी। तो ये चीजें जो आप यहाँ पे चाहे तो वीडियो को फिर से देख लेना या रोक के रट लेना, हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, जो लेटेस्ट रिसर्च है उसका यह कहना है कि एग्रीकल्चर की एविडेंस जो है आपके इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कहाँ से मिली है, अर्लीस्ट, अर्लीस्ट सबसे पहला तो आपका जो यूपी का ही संत कबीर नगर डिस्ट्रिक्ट है उसमें एक जगह है लहुरा देवा। लहुरा देवा साइट जो है संत कबीर नगर डिस्ट्रिक्ट जो है उत्तर प्रदेश में, वहाँ से हमें एग्रीकल्चर की जो है अर्लीस्ट एविडेंस मिलती है अकॉर्डिंग टू लेटेस्ट रिसर्च। ये भी सर ने आपके लिए डाल दिया है। और बात करें एविडेंस ऑफ ह्यूमन एक्टिविटी और राइस कल्टीवेशन की, तो इस साइट पे जो है 8000 से लेकर 9000 बीसी में माना जाता है कि ये चीजों की शुरुआत हो गई थी। तो जब हम इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात करें तो मैंने आपको पढ़ाया था मेहरगढ़ बलूचिस्तान पाकिस्तान में, और आपके जो बेलन रिवर वैली है इलाहाबाद डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। तो देखिए मेहरगढ़ में आपको वीट का सबसे पहले अर्लीस्ट एविडेंस मिला था और वो मिला था 7000 बीसी का। और आपकी जो इलाहाबाद का जो बेलन है रिवर वैली, तो वहाँ पे आपको राइस ब्रांड, राइस ब्रांड मतलब क्या होता है, राइस के ऊपर जो कवरिंग होती है उसको बोलते हैं। तो राइस ब्रांड मिला है जला वाला, तो उसकी डेटिंग की जाती है 6500 बीसी में। तो ये तो आपको देखिए बेलन वैली के राइस और मेहरगढ़ का वीट, ये तो आपको रटना पड़ेगा। Cultural remains from a stone age to Harappan civilization, आपको मेहरगढ़ जो वहाँ पे मेहरगढ़ में आपको स्टोन एज से लेके हड़प्पन सिविलाइजेशन पूरे दौरान जो वहाँ पे सिविलाइजेशन जो थी फली फूली थी, ये आपको जानने की जरूरत है। तो मेहरगढ़ जो साइट है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गई।
अब चले आइए बुर्जहोम साइट पे, ये आपके कश्मीर में श्रीनगर के आसपास है। देखिए जो बुर्जहोम साइट है, ये एक प्री हिस्टोरिक सेटलमेंट है, प्री हिस्टोरिक सेटलमेंट है और आज वहाँ पे अभी भी एक बुर्जहोम नाम का गाँव है, वहाँ पे कश्मीर वैली में। यहाँ पे जो है आपको ह्यूमन के और एनिमल के दोनों के स्केलेटन मिलेंगे और उनके स्केलेटन की खासियत यह है कि उनपे ट्रिपैनिंग है। ट्रिपैनिंग क्या होता है? जो आपका स्केलेटन है, जो खोपड़ी है, खास करके जो स्कल है ह्यूमन का, जो ब्रेन का खोपड़ी जो है, उसमें होल किया हुआ मिलता है, बोल्ड होल्स होते हैं, उसी को बोलते हैं ट्रिपैनिंग मार्क्स बोलते हैं। तो ये आप जान लीजिए आज से। कई पिट्स में जो है डॉग के जो बोन मिलते हैं और एंटलर्ड डियर के, है ना, एंटलर वाला डियर जिसके बड़े बड़े सिंग होते हैं, वो उसके कई जो है पिट्स में वो भी मिलता है। पिट्स मतलब खुद के चीजों को दफनाना, ह्यूमन स्केलेटन के साथ इन चीजों को दफनाने की। कई बार मानते हैं ना कि मरने के बाद भी जिंदा रहेंगे तो उनको ये एनिमल दे दो, डॉग दे दो, डियर दे दो, तो इसलिए वो चीजें ऐसी करते थे। स्केलेटन्स जो थे ह्यूमन के ब्यूरियल पिट में मिले थे सिटिंग पोजीशन में यहाँ पे बुर्जोम में। देखिए मतलब स्लीपिंग पोजीशन में नहीं है, सिटिंग पोजीशन में है बुर्जोम में एनिमल बोन के साथ। तो एक्सकवेशन किसने किया था? फर्स्ट एक्सकवेशन जो बुर्जोम साइट में हुई थी वो की थी हेलमेट डी टेरा और उनके साथ थे डॉक्टर थॉमस पेटरसन ने 1935 में। इसी टाइम पे जो है government of India act act भी आया था एक 1935 में, तो उस टाइम पे हुआ था ये। अच्छा, मैंने आपको बताया था कि जो मध्य प्रदेश का एरिया था, महाराष्ट्र का एरिया था, वहां पे जॉर्वे कल्चर वगैरह की बात बोली थी। तो जॉर्वे कल्चर के जो लोग थे देखिए वो रेक्टेंगुलर हाउस बनाते थे। यहाँ बड़ा इमेज में नहीं कर पाया, मतलब एक हाउस नॉर्मल से रेक्टेंगुलर बना दिया, घास फूस का, ये देख रहे हैं ना, घास फूस का जो है खरपतवार का, तो वैट उसको बोलते हैं वैटल एंड दॉब वाल और थैच्ड रूफ, मतलब जो है ये सेटिंग करके थैचिंग करके मतलब खरपतवार से उसकी रूफ बना देना, मतलब पक्का तो कुछ नहीं है। तो ये जो है thatched roof with wattle and daub wall, ये जो है आपको मिलेगा कहां से मिलेगा? आपको जॉर्वे कल्चर में रेक्टेंगुलर हाउसेज होते थे। देखिए ये लोग मानते थे कि जो है डेथ के बाद भी लाइफ है, इसीलिए जो कई बार जो है डेथ डेड बॉडी को वो लोग घर के ही अंदर जो है फ्लोर के नीचे ही दफना देते थे। और एक बात ये कि चिल्ड्रन की जो ब्यूरिंग की जाती थी टू अर्न्स में की जाती थी। अर्न मतलब कि आज का जो आप मतलब जानते हो ना, ताबूत जो बोलते हो दफनाने के लिए, तो उसी तरह जो मिट्टी के वो पका के अर्न बनाते थे और जो माउथ टू माउथ उनको ज्वाइन कर देते थे ताकि वो हॉरिजॉन्टली सेट कर सके। और अडल्ट्स को कैसे प्लेस करते थे? सुपाइन पोजीशन में। अब यहां पे आप कंफ्यूज होगा, सुपाइन पोजीशन क्या होती है? जब आप पीठ के बल लेटते हो तो उसको बोलते हैं सुपाइन पोजीशन, और जब आप पेट के बल लेटते हो तो उसको बोलते हैं प्रोन पोजीशन। तो जो यहाँ पे दफनाए गए थे लोग वो सुपाइन पोजीशन में थे, पीठ के बल थे, मुंह उनका ऊपर की तरफ था, और हेड की जो पोजीशनिंग थी वो की जाती थी नॉर्थ टू साउथ, जो कि आज भी की जाती है। और ये जो है दी साइट, ऐसे कहां साइट पाए गए, दैमाबाद मैंने आपको बताया, इनाम गांव मैंने आपको बताया ऑलरेडी, चंदौली जो है वो बनारस में वहां मिल जाएगा, और नेवासा जो है महाराष्ट्र में, वहां पे आपको ऐसी साइट्स मिल जाएंगी। देखिए फिर ऐश माउंट की बात होगी कि ऐश माउंट कहां से मिलते हैं। देखिए जल के जो राख हो जाती है उसको ऐश बोल रहे हैं, तो ऐश का जो ढेर लगा हुआ माउंट कहां से मिला? देखिए नियोलिथिक साइट्स हैं एक है संगना कल्लू। संगना कल्लू जो है मैसूर के पास ही कर्नाटक में वेल्लारी नाम के डिस्ट्रिक्ट में, बेल्लारी डिस्ट्रिक्ट बोलते हैं, वहाँ पे जो है आपको नियोलिथिक साइट है संगना कल्लू में, वहाँ पे ऐश माउंट मिलते हैं। और साथ ही साथ ऐश माउंट जो है कर्नाटक के ही पिकली हाल नाम की जगह में भी मिलते हैं। इस ऐश माउंट में देखिए क्या है, रेलिक्स हैं सीजनल कैंप्स के नियोलिथिक हर्ट्समैन कम्युनिटी के। ऑलरेडी पढ़ा दिया कि फायर जो है फ़र्स्ट टाइम नियोलिथिक पीरियड में यूज़ किया गया था, तो ये जो ऐश माउंट है वो भी नियोलिथिक पीरियड के हैं। तो ये जो नियोलिथिक साइट है संगना कल्लू, और दूसरा क्या उनसे बताया पिकली हाल, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐश मिल रहा है। ऐश कब मिलेगा, राख कब मिलेगी, जब आग लगेगी। और वही आग आपको जो है पढ़ाई के लिए भी होनी चाहिए। मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था कि चैल्कोलिथिक पीरियड में कॉपर की शुरुआत हुई थी, तो कॉपर जो आपका फ़र्स्ट मेटल यूज़ किया गया था दुनिया में, कॉपर जो यूज़ किया गया था, और उसके साथ जो है स्टोन वगैरह का भी काम चल रहा था। तो जो चैल्कोलिथिक पीरियड है उसमें लिथ लगा हुआ है वो स्टोन के लिए, और चैल्को जो है वो कॉपर के लिए है। तो आपको चैल्कोलिथिक पीरियड का तो बहुत कुछ पढ़ाया पहले भी, आपको उसकी कल्चर भी अलग से पढ़ाई है। लेकिन अगर इंडिया में से बोले रीजन की बात करें तो आपको साउथ ईस्ट राजस्थान में, मध्य प्रदेश वेस्टर्न में, महाराष्ट्र के वेस्ट में, और इंडिया में साउथ ईस्ट इंडिया में, ये जो साइट्स हैं यहाँ पे आपको चैल्कोलिथिक पीरियड के जो है प्रूफ मिल जाएँगे। देखिए ये जो नवड़ा टोली मैंने आपको बताया था, नवड़ा टोली वो मध्य प्रदेश में पड़ता है, वहाँ पे जो है राउंड और रेक्टेंगुलर दोनों तरह के रेसिडेंशियल स्ट्रक्चर मिले हैं, और वो मालवा रीजन इंदौर के आसपास लोकेटेड हैं। जो राउंड हाउसेज मिले हैं उनकी अगर बात करें तो तीन मीटर का डायमीटर, और जो है स्क्वायर वाला जो रेक्टेंगुलर वाला जो है उसका two into two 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 point five metre का जो है उनका स्ट्रक्चर है। तो ये इसके रूफ कैसे बनाते थे? रूफ तो देखिए वही ब्रांचेज के, लीव्स के, हे के, खरपतवार मैंने बोला ना, उसके बनाते थे। और रूफ को सपोर्ट करने के लिए जो है वुडन पोस्ट लगाते थे, और उनकी डायमीटर वगैरह बताइए 22 सेंटीमीटर वगैरह, तो ये जानने की आपको खास ज़रूरत नहीं है। हट था एक तरह से, झोपड़ी थी आप समझ लीजिए। ओपन स्पेस जो थे, the open spaces between the posts were provided with mud plastered bamboo screens. जो ओपन स्पेस हो गया उस पर भी थोड़ा सा जो है कवरिंग कर देते थे, तो बैम्बू जो है बाँस की जो स्क्रीनिंग करते थे, बाँस लगाते थे और बाँस पे जो है मड प्लास्टर कर देते। मड प्लास्टर मतलब क्या, नॉर्मल जो है मिट्टी का लेप लगा देते थे, मड हाउस जैसे होते हैं। हाउस के जो फ्लोर थे, देखिए चूँकि नर्मदा रिवर थी यहाँ पे आसपास में मालवा रीजन के, तो जो हाउस के फ्लोर थे वही नदी से निकल के जो सिल्ट होता था उसका क्ले से बनाते थे, रिवर के ग्रेवल से बनाते थे, पत्थर छोटे छोटे, और जो है लाइम से उसकी जो है सरफेस कोटिंग कर देते थे। अब यहाँ पे जो है हड़प्पन डेवलपमेंट की आर्कियोलॉजी है, तो यहाँ पे ये नहीं पढ़ेंगे, वो हमें आगे पढ़ना है, इसको इग्नोर करिए। अब जो इनके हट्स खोजे गए तो हट्स में ये देखा गया कि चूल्हा मिलते थे, चूल्हा जो थे वन माउथ वाले भी मिलते थे, टू माउथ वाले भी मिलते थे। अब चूल्हा वुल्ला है, किचन है, तो स्टोरेज का जार भी मिलेगा, जो अर्थ एंड वेसल्स में मिलेंगे, मिट्टी के बने हुए बर्तन। और यहाँ की खासियत है ये वाले रीजन की, जो मैंने आपको मालवा रीजन, इंदौर के रीजन की बात पढ़ा रहा हूँ, ऑकर कलर्ड पॉटरी भी मिलती है। ऑकर कलर्ड पॉटरी जो होती है वो देखने में देखिए येलो से डीप ऑरेंज कलर की होती है, इसमें फेरिक ऑक्साइड जो होता है इस क्ले में थोड़ी मात्रा ज़्यादा होती है, तो ऑकर कलर्ड पॉटरी भी आपको मिलेगी। और जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं इसको सिंपली ओसीपी बोलते हैं। तो ये जो है एक डिस्टिंग्विशिंग फीचर है किसी सिविलाइजेशन का।
और देखिए ये जो इनके अर्थन पॉट एंड पॉट वगैरह थे, पॉटरी वगैरह थी, उनमें पोरस कैरेक्टर था, जो क्ले वगैरह से बनाते थे, पोरस कैरेक्टर होता था। और उनके जो एजेज होते थे, तो किनारे होते थे, काफी सजाए धजाए होते थे। और ये जो है आपको मिलेगा कहाँ, यूपी में अगर बात करें तो जो यूपी का एटा जिला है वहां पे अतरंजी खेड़ा नाम की जगह में, और जो मेरठ जिला है वहां पे हस्तिनापुर में आपको ये जो है प्रूफ मिल जाएंगे। चलिए लेक्चर खत्म करते करते एक बार हम आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ लेते हैं। पहले तो ये देख लीजिए कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के ऊपर मिनिस्ट्री क्या है, तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है। ये आपका प्रीमियम ऑर्गेनाइजेशन है कंट्री में आर्कियोलॉजिकल रिसर्च करने के लिए, कहीं पे खुदाई करने के लिए, उनके प्रोटेक्शन के लिए। कई म्यूजियम भी हैं इसके अंदर, है ना। कल्चरल हेरिटेज को प्रोटेक्ट करता कौन, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। देखिए इसकी जो शुरुआत है अलेक्जेंडर कनिंघम ने की थी 1861 में। ये 1861 भी याद रखना है, अलेक्जेंडर कनिंघम भी याद रखना है। और वो जो शुरुआत करके चूंकि फाउंडर थे तो फर्स्ट डायरेक्टर जनरल या डीजी जो बने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की, वो अलेक्जेंडर कनिंघम ही बने। बाद में जो है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को एक सेपरेट डिपार्टमेंट बनाया गया 1871 में, 10 साल बाद। और देखिए कि उस टाइम पे अलेक्जेंडर कनिंघम जो है उसके फर्स्ट डायरेक्टर जनरल बने थे। फिर बाद में 1902 में जो है आपके जो है बड़े बदमाश लॉर्ड कर्जन आते हैं। लॉर्ड कर्जन के टेन्योर में जो है क्या किया जाता है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को सेंट्रलाइज कर दिया जाता है और उस टाइम पे जॉन मार्शल जो है इसके डायरेक्टर जनरल बनते हैं। आपका जो नेशनल ह्यूमन म्यूजियम है उसको जो है बाद में रीनेमिंग कर गई दी गई Indira Gandhi national human museum. ये भोपाल मध्य प्रदेश में लोकेटेड है। ये एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है under the department of culture. ये भी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दे दी। देखिए मैंने आपको एक पर्सनैलिटी पढ़ाई थी रॉबर्ट ब्रूस फुट, जो कि एक जियोलॉजिस्ट भी थे, आर्कियोलॉजिस्ट भी थे। देखिए इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के हिसाब से वो जियोलॉजिस्ट आर्कियोलॉजिस्ट दोनों थे। उनको माना जाता है कि इंडियन प्री history के स्टडी के वो फादर हैं। और यही जो रॉबर्ट ब्रूस फुट थे वो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के साथ जो है एसोसिएटेड थे और उन्होंने जो है हमारी कंट्री में स्टोन एज की कई एंटिक्विटीज को डॉक्यूमेंट किया। उनकी पढ़ाई की एंटिक्विटीज मतलब पुरानी चीजें स्टोन एज की। मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था जो महादाहा नाम की साइट थी वो एक मीजोलिथिक साइट है, प्रतापगढ़ यूपी में लोकेटेड है और यहाँ पे जो है ढेर सारे बोन से बने हुए और एनिमल के हॉर्न से बने हुए इंप्लीमेंट जो है मतलब टूल्स जो है पाए गए हैं। नेक्स्ट चलिए ये कि एक बुक है, उस बुक का नाम है पुरातत्व विमर्श। ये जो पुरातत्व विमर्श नाम की बुक है इसको लिखा डॉक्टर जयनारायण पांडे ने और इसमें जो है कई सारे पॉइंटेड ऑब्जेक्ट्स की, टूल्स की और ऑर्नामेंट्स की जो कि बोन से बने हुए हैं उनकी बात की गई। और ये जो टूल्स और ऑब्जेक्ट्स थे वो सराय नहर राय, दमदमा और महादमा, ये जो है महादमा जो है ये महादहा सॉरी महादहा, दमदमा और सराय नहर जो है ये सारे लोकेशन जो है प्रतापगढ़ से मिलते हैं और वहां पे उनका उल्लेख मिलेगा आपको पुरातत्व विमर्श नाम की book written by Jai Narayan Pandey. अब इतना डिस्कशन कर लिया है कि जो हमने जो है history को जो है आर्कियोलॉजिकल सिस्टम को जो है स्टोन एज में, ब्रॉन्ज एज में, आयरन एज में ऐसे डेवलप किया, डिवाइड किया, तो ये दिया किसने था? देखिए डेनमार्क के एक डैनिश आर्कियोलॉजिस्ट थे, उनका नाम था क्रिश्चियन जर्गेंसन। क्रिश्चियन जर्गेंसन ने जो है इस चीज की शुरुआत की थी कि आप जो है history को डिवाइड कर दो स्टोन एज, ब्रॉन्ज एज और आयरन एज में, और इनका पूरा नाम जो है क्रिश्चियन जर्गेंजन दर्गेंसन जो है थॉम्सन था। 1820 में उन्होंने जो है ये डेवलपमेंट की थी history के डिवीजन की। बीच में कुछ रिपीट इंफॉर्मेशन थी, अब यहाँ पे चले आइए। इंडिया में जो है फर्स्ट एविडेंस मैन का कहाँ मिला? नर्मदा रीजन में मिला, और ये मध्य प्रदेश में है। इस बात की जो discovery first evidence of man Narmada region में 1982 में ही की गई थी। और जो सेटल्ड लाइफ का जो एविडेंस है, अर्लीस्ट एविडेंस आपके इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, सब कॉन्टिनेंट में, वो मेहरगढ़ जो है बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान वहां भी एक पार्टिकुलर लोकेशन मेहरगढ़ में है, कच्ची प्लेन्स वहां पे है। ये 700 बीसी में जो है वहां पे आपको मिलेगा सेटल्ड लाइफ की। कीले गुल मोहम्मद और Kalibangan have been dated 4000 BC and 3500 BC respectively. Dholavira is Harappan site. ये आगे की बात है ऐसे तो। देखिए किले गुल मोहम्मद एंड कालीबंगन तो आपके इंडिया में ही पड़ता है, धौलवीरा भी आपके इंडिया में ही पड़ता है। ये सब जो है कालीबंगन और धौलवीरा जो है ये सब हड़प्पन साइट्स हैं। अब ये जो लोकेशन है यहाँ पे चैल्कोलिथिक साइट्स की, देखिए मैंने आपको सारी पढ़ा दी है, चिरांद पढ़ा दी, सब कुछ पढ़ा दिया। तो आप चाहे तो वीडियो को पॉज करें यहाँ पे, आप ये लोकेशन देख लें, वरना वीडियो जो है काफी लंबा हो जाएगा। तो इसको आप पॉज करके एक बार फिर से देख लीजिए। नौडा टोली वगैरह सारा तो पढ़ा दिया मैंने आपको। मेहरगढ़ देखिए यहाँ पे, जोधपुरा, गणेश्वर, ये कल्चर जो है आपके पंजाब वाले एरिया के अराउंड है। अच्छा, एक बात यहाँ पे छूटी थी कि जो आपको मैंने पढ़ाया था मेगालिथिक साइट्स, तो मेगालिथिक के भी जो है कुछ टाइप्स हैं। तो एक तो होता है चैम्बर टॉम, एक होता है डॉलमेंस, फिर होता है स्टोन अलाइनमेंट, स्टोन सर्कल, नाम पे है चैम्बर टॉम, डॉलमेन वगैरह। और बाकी जो है स्टोन सर्कल को हम लोग क्रॉमलेच भी बोलते हैं, फिर पिट सर्कल भी होता है। तो ये जो टाइप्स हैं आप याद रख लीजिए, एग्जाम में ये पूछेगा कि chamber tomb, dolmen, stone alignment ये किसके टाइप है, तो आपको याद रखना है कि ये आपके मेगालिथिक साइट के जो है टाइप हैं। एक तरह की आर्किटेक्चर है वो। अब ऊपर जो मैंने आपको चूल्हा वुल्ला जो मिला था, मैंने बताया था कि वो नवडा टोली में मिला था एक्सकवेशन साइट, घर के बताए थे आप डायमीटर वगैरह जो, तो उस साइट की जो एक्सकवेशन की थी किसने वो याद रख लीजिए। उस साइट की एक्सकवेशन की थी मिस्टर एच डी संकालिया ने। एच डी संकालिया जो है प्रोफेसर हैं डेक्कन कॉलेज पुणे के। This site was the most extensive excavated rural chalcolithic site था ये आपका जो नवडा टोली था। टोली से याद भी रहेगा, नवडा टोली जो था एक रूरल चैल्कोलिथिक साइट था इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, और माना जाता है कि 1600 बीसी से लेकर 1300 बीसी तीन साल तक ये रहा था ये सिविलाइजेशन। और एक बात की भीमबेटका में ऑलमोस्ट 500 पिक्चर्स पाए गए हैं। इसके साथ जो है इस लेक्चर की जो है अब हम समाप्ति होती है। बाकी जो है नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन करेंगे, तब तक आप यहाँ पे आ जाइए पेड ग्रुप में नंबर को कॉल करके, और जो है आप हमारा फ्री जो है यहाँ पे टेलीग्राम का channel study for civil services उसको ज्वाइन कर लें। ठीक है, दैट्स इट। पढ़ाई करें, अपना ध्यान रखें, अच्छे से रहें। Tata, bye bye.